और ये देखा था कि एग्रीगेट डिमांड कम या ज़्यादा रहता है तो ये दोनों सिचुएशन हमारे लिए क्या है, हार्मफुल। एग्रीगेट डिमांड जब ज़्यादा रहता है तो इन्फ्लेशन होता है, और एग्रीगेट डिमांड जब कम होता है तो डिफ्लेशन होता है, और यही जाकर आगे रिसेशन में तब्दील हो जाता है। ग्रेट डिप्रेशन भी हो सकता है अगर इकोनॉमी में लॉन्गर रन में अगर डिप्रेशन रहता है तो। ठीक है, यही पढ़ा था ना हमने। और फिस्कल पॉलिसी में पढ़ा था कि कैसे government through tax and expenditure maintains this aggregate demand, stability लाता है, कैसे ये एक स्टेबल एग्रीगेट डिमांड इकोनॉमी में बनाता है। इकोनॉमी में स्टेबल एग्रीगेट डिमांड बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये दोनों ही सिचुएशन हमारे लिए हार्मफुल। यहां तक हमने पढ़ा था। अब अभी बताओ कि इकोनॉमी में एग्रीगेट डिमांड का सिचुएशन कैसा है। हमने जो क्वेश्चंस दिए थे, normal question, expansionary fiscal policy, contractionary fiscal policy, fiscal, how fiscal policy brings employment stability and economic growth to economy, कैसे राजकोषीय नीति स्थिरता, विकास और समृद्धि लाती है अर्थव्यवस्था में, या विस्तारीय राजकोषीय नीति क्या है, संकुचित विक-, राजकोषीय नीति क्या है। ऐसा ही क्वेश्चन था ना, सिंपल सिंपल टॉपिक 2 से, ग्रुप ए का टॉपिक 2, यही था सिंपल सिंपल क्वेश्चन। अब अभी कंटेम्प्रेरी में आपसे इसमें क्या ऐड कर सकता है, जैसे रिसेंट फिस्कल पॉलिसी के बारे में पूछ सकता है या नहीं, हाल का राजकोषीय नीति फिस्कल पॉलिसी सिलेबस में है ना, तो हाल का फिस्कल पॉलिसी से संबंधित कुछ चीजें हो सकती है या नहीं। और अभी बतलाइए कि अभी डिमांड कैसा है इकोनॉमी में, स्टेबल है या अनस्टेबल? अनस्टेबल है। क्या लग रहा है उसको स्टेबल बनाने के लिए सरकार क्या-क्या कर रही है रिसेंट फिस्कल पॉलिसी में?
Taxation, employment increase
क्या कर रही है?
employment increase करेगी।
एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज कर रही है। और ये तो कोई भी बोल सकता है, चौक चौराहा पे भी बोल सकता है कोई भी। सरकार अब नौकरी, थोड़ा सा भी इकोनॉमिक्स का जिसको ज्ञान है तो कहेगा डिमांड बढ़ाने के लिए एम्प्लॉयमेंट बढ़ाएगी सरकार, लेकिन वैसा अभी है नहीं, कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप अभी नहीं देखोगे, एम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट बढ़ाने की सरकार कोशिश कर रही है। आप बताओ पोस्ट कोविड इकोनॉमी के बारे में, जब कोरोना हो गया, कोरोना से अर्थव्यवस्था तबाह हो गई, अच्छा ये बताओ लॉकडाउन सही है डिसीजन या नहीं?
Lockdown is a right decision और बैड डिसीजन? लॉकडाउन की वजह से इस डिमांड पे फर्क पड़ा है ना, है ना। और लॉकडाउन के बाद की ये हमारी जो रिसेंट फिस्कल पॉलिसी है बहुत बदल गई। क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है कंटेम्प्रेरी में। लॉकडाउन पहले तो इंटरव्यू में भी लॉकडाउन सही था या नहीं था ये भी उस समय भी पूछा जाएगा।
एसेट्स के लिए
कौन लॉकडाउन को नहीं मानते हैं कि लॉकडाउन नहीं होना चाहिए, lockdown was a bad decision, बोलिए।
सर उस टाइम पे नहीं होना चाहिए था जब हुआ इंडिया में।
और आप बोलिए,
तो लॉकडाउन वैसे वर्ग को ज़्यादा प्रभावित किया जो दैनिक मजदूरी करता था, जैसे दिहाड़ी मजदूर वर्ग, और उसके लिए ये बहुत ही बुरा साबित हुआ।
और कोई समर-, समर्थक? हाँ बोलिए।
लॉकडाउन होने के बाद सर जितना यानी प्रोडक्टिविटी नहीं हो पाई लॉकडाउन बंद होने के कारण, वो productivity
Lockdown is a right decision और bad decision, be specific. Bad
I think
Right decision sir.
lockdown न
क्या?
Right decision.
ना तो पूरी तरह उसे सही कहा जा सकता है, ना ही पूरी तरह से उसे अच्छा कहा जा सकता है।
नहीं नहीं, at that time when government has taken, had taken that decision lockdown, भाइयों एवं बहनों कल से बंद, वो सही था या गलत था?
गलत।
अच्छा सही कौन मानते हैं सही था? इकोनॉमिक एक, एक पॉलिसी होती है, इकोनॉमिक पॉलिसी भी एक होती है, आप पढ़ेंगे एक बारबेल स्ट्रेटजी होती है, बारबेल स्ट्रेटजी। तो बारबेल स्ट्रेटजी में इकोनॉमिक्स में ये कहा जाता है prepare for the worst, prepare for the worst, सबसे खराब चीज के लिए अब हम लोगों को तैयार हो जाना है या तैयार करना। At that time we were not aware of कि क्या होना है, किसी को कुछ पता था, कितना डर का माहौल था। आज होम्योपैथी से भी इलाज हो रहा है कोरोना का, हो रहा है या नहीं हो रहा है? घर बैठे लोग ठीक हो रहे हैं कोरोना से, पेट के बल लेट के ठीक हो रहे हैं, ये सब उपाय आ गए। लेकिन उस समय पहली बार लॉकडाउन जब हुआ था किसी को कुछ पता था? सिर्फ टीवी में दिन रात क्या गाया जाता था, कोरोना होगा तो गए, टिकट कट जाएगा। उस समय इतने हैवक के स्ट्रेटजी में आपके सामने कोई सिचुएशन नहीं थी। उस समय इकोनॉमिक पॉलिसी अपनाई गई बारबेल स्ट्रेटजी, जिसको कहते हैं prepare for the worst. Government had taken the hard decision, barbell, ये होती है बारबेल नीति, नोट्स में लिख दिया है, घबराना मत। बारबेल, बारबेल स्ट्रेटजी गवर्नमेंट की उस समय की फिस्कल पॉलिसी थी प्रिपेयर फॉर द वर्स्ट, सबसे खराब चीज के लिए, खराब नतीजे के लिए तैयार हो जाओ। और वो खराब नतीजा कैसे होता, तो सब कुछ बंद होने से होता। सरकार ने सब कुछ बंद कर दिया। मतलब कि इकोनॉमिक्स में ये जो डिसीजन है ये बड़ा टफ डिसीजन।
सब कुछ बंद कर देना, समझ रहे हैं आप, दूध फल सब्जी को छोड़ के सारी फैक्ट्रियाँ बंद, उत्पादन बंद, उत्पादन बंद तो एम्प्लॉयमेंट बंद, एम्प्लॉयमेंट बंद तो डिमांड बंद, उसके बाद पूरा जो वो डिमांड का सर्किल है, जो मैं पैसा बनाता है, जो मनी मल्टीप्लायर है, वो बंद, सब घर में बैठ गए, जो राशन पानी बचा हुआ है उसी में खा रहे हैं। तो उस समय गरीब वर्ग प्रभावित होगा। जो गरीब है उस समय अमीरों के पास क्या था, पैसा था, वो अपने हिसाब से यूज कर रहे थे। वो वेब सीरीज देखिए उस समय लॉन्च हो रहे थे, सब लोग कालीन भैया देख रहे थे, और कुछ लोगों के पास खाने की समस्या थी, ये बात मैं मानता हूँ। लेकिन सरकार ने ये टफ डिसीजन लिया कि सब कुछ बंद कर दिया, मतलब इकोनॉमी में कुछ नहीं चलेगा, सब कुछ खत्म। ये फिस्कल पॉलिसी ली गई। लेकिन इसका और बारबेल स्ट्रेटजी का सब पार्ट ये होता है कि when you taken this decision everything should be closed. उसके बाद सर्कमस्टांसेस या इंफॉर्मेशन को देखते हुए, whatever information you have acquiring every day, जो भी इंफॉर्मेशन आप प्रतिदिन इकट्ठा कर रहे हैं, और होता था या नहीं, इंफॉर्मेशन आता था कि नहीं, हर दो दिन के बाद डब्ल्यू एच ओ का डिसीजन बदलता था, सुनते थे, बहुत गुस्सा भी आता था कभी-कभी। उस एक आता था ना चश्मा लगा के काला काला सा, देखे थे, क्या नाम था उसका, वो हर चार दिन पे आता था और हर दिन नया बात बोलता था, और हम लोगों को लगता था ये क्या बोल रहा है, रोज अपना डिसीजन बदल देता है। लेकिन वो हर दिन कुछ ना कुछ आपके लिए इंफॉर्मेशन, जो भी अनकवर्ड होता था, जो भी डिस्कवर्ड होता था, वो आपके सामने बेचारा रख देता था। उसका यही काम था, हम लोग उसको फ्री में गाली देते थे। जो भी इंफॉर्मेशन इस तरह से एक्वायर्ड हुआ, उसके बाद सक्सेसिव डिसीजंस परिवर्तित किए गए। अपोजिशन भी मोदी को उस समय गाली देता था, कभी ये कर देता है, कभी वो कर देता है। लेकिन बारबेल स्ट्रेटजी का सब पार्ट ये भी यही है कि जो भी इंफॉर्मेशन हमें सक्सेसफुली मिलते जाएगा, उसके अकॉर्डिंग हम अपनी अर्थव्यवस्था में नीतियाँ बदलते जाएँगे। We will change our strategy with, with innovative या विथ न्यू इंफॉर्मेशन, जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिलेगा। और वही हुआ, इसकी वजह से हम लोग हर दिन अपनी स्ट्रेटजी बदलते थे। कभी ये बंद करते थे, कभी ये खोलते थे, कहीं लगा कि कोरोना बंद हो गया, नहीं है तो वहाँ खोल दिया, इस तरह का डिसीजन लिया करते थे। तो उस समय जब अर्थव्यवस्था पोस्ट कोविड इकोनॉमी, मतलब कोरोना के बाद जब अर्थव्यवस्था हमारा कोलैप्स हो गया और जीडीपी माइनस में चला गया, और हमारा ही नहीं वर्ल्ड का मेजर इकोनॉमी माइनस में चला गया, जब सारी अर्थव्यवस्थाएँ निगेटिव ग्रोथ कर रही थी, फिर इसका रोल आया, इसीलिए लिखा है रिसेंट फिस्कल पॉलिसी। तो फिस्कल पॉलिसी राजकोषीय नीति डिमांड कम भी बर्दाश्त नहीं करती है, डिमांड ज्यादा भी बर्दाश्त नहीं, इसको स्टेबल एग्रीगेट डिमांड चाहिए। इसका मतलब अब इसका रोल क्या हो गया, टू जनरेट एग्रीगेट डिमांड। इसका रोल क्या आ गया, To generate aggregate demand. अब ये क्या करेगा गवर्नमेंट? ऐसा कुछ करेगा ना जिससे नया नया डिमांड जनरेट हो। अब बतलाइए आप इसके लिए क्या-क्या गवर्नमेंट ने किया। अगर आपको पता है तो आप ये आंसर आसानी से लिख देंगे और तैयार रहिए कि इस तरह के क्वेश्चंस कंटेम्प्रेरी ऐड करके टॉपिक से दिए। यही पढ़ने का थोड़ा सा इनोवेटिव तरीका है कि फिस्कल पॉलिसी पढ़ लिया तो फिस्कल पॉलिसी, टैक्सेशन, एक्सपेंडिचर सब पढ़ लिया, लिख लिया कि क्या है कंट्रैक्शनरी, क्या है एक्सपेंशनरी। और वो तो नॉर्मल क्वेश्चन है जो ट्रेडिशनल बीए एमए में आता है, एकेडमिक्स में आता है कि राजकोषीय नीति कैसे स्थिरता लाती है, कैसे। तो आपने देखा टैक्स को कम करके व्यय को बढ़ा के, यही सब देखा ना, कहीं टैक्स को घटाना है, कहीं व्यय को बढ़ाना है। कौन कौन नहीं आए थे पहली क्लास में, नए कौन है? तो ये सब आप, आप वीडियो अपलोड हो गया अभी, वो देख लेना, ठीक है। यूट्यूब पे पहला वीडियो डाल दिया। कैसे टैक्स को बढ़ा के, कैसे कम करके, कैसे एक्सपेंडिचर को बढ़ा के, कैसे एक्सपेंडिचर को कम करके, और वो भी सेक्टर वाइज। ये ऐसा नहीं कि सारे सेक्टर में एक निर्णय लिया जाता है, सेक्टर वाइज कहां पर डिमांड कम है वहां पर डिमांड बढ़ा दिया, ये होता है फिस्कल पॉलिसी। लेकिन उस समय अब तुरंत जो गवर्नमेंट का रोल था कि जनरेट एग्रीगेट डिमांड। पता है गवर्नमेंट ने एलटीसी वाउचर स्कीम भी निकाला था, याद है किसी को? गवर्नमेंट जॉब में जो होंगे उन्हों-, उन, उन्होंने इस बात पे गौर किया होगा। एलटीसी मिलता है लोगों को हर ए, सा, हर साल में, प्रत्येक साल में एक साल एलटीसी मिलता है, कहीं भी आप घूम सकते हैं। गवर्नमेंट ने उसको कहा कि आप इसको इनकैश कर सकते हो, तो इनकेस, इनकैश करेगा तो घूमने नहीं जाएगा, मतलब बहुत लोग कोरोना में कहाँ घूमने जाएगा, ऐसे ही बीमारी फैलाएगा। तो एलटीसी वाउचर स्कीम, उससे भी क्या होगा, आपके पास कैश आ गया, तो आप कैश क्या करोगे? आप दस रुपए का भुट्टा भी खरीदते हो, आप इकोनॉमी में डिमांड जनरेट कर रहे हो। आप एक शूज भी खरीद लिए, कोरोना में क्या हो गया था, लोग घर में बंद हो गए थे, फेसबुक पर ये आने लगा था कि एक पैंट दूसरे पैंट से पूछ रहा है अलमारी में पड़े पड़े तेरा नंबर कब आएगा, और उधर से बरमूडा हाफ पैंट उछल रहा है कि आज मेरा नंबर आता था या नहीं। लोग पैंट भी पहनना भूल गए थे। इसका मतलब कंजम्पशन डिमांड एकदम क्या हो गया था, खत्म। तो एलटीसी वाउचर स्कीम भी आपके इकोनॉमी में डिमांड जनरेट कर सकता था। गवर्नमेंट ने इतना छोटा भी सोचा, ये बहुत छोटा है, ये बहुत बड़ा जनरेट नहीं कर सकता है डिमांड, लेकिन गवर्नमेंट ने एलटीसी वाउचर स्कीम भी लेकर आए। उसके बाद आपने सुना होगा पैंतीस हजार crore to micro small medium enterprises, Nirmala Sitharaman बांट रही थी वीआईपी लेके, बांट रही थी या नहीं? इसको इतना दे दिया, इसको इतना दे दिया, इसको इतना दे दिया। इसका मतलब जब छोटे मध्यम उद्योगों में पैसा जाएगा, उसको पैसा फ्री में नहीं दे रहा था, लोन दे रहा था।
पहले लोन नहीं मिल रहा था, अब लोन मिल रहा था। वही सरकार यूज कर रही थी पैसे को, रिजर्व मनी को भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में या इस तरह के पैसे को माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस। ये जो लोन बट रहे थे ये इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर रहे थे। तो सरकार ने छोटे-छोटे स्कीम निकाले, जैसे एलटीसी वाउचर स्कीम। सरकार ने माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस को लोन दिया। आत्मनिर्भर भारत के तहत लोकल प्रोडक्शन को बढ़ावा दिया, ठीक है। और हाँ,
सर हेलीकॉप्टर मनी भी फिजिकल पॉलिसी में आ सकता है सर।
हेलीकॉप्टर मनी, अच्छा हेलीकॉप्टर मनी से आप समझते क्या है?
सर वही जो कोई भी सरकार पैसे सबके बैंक खाता में जमा कर देती है उसे हेलीकॉप्टर मनी।
हेलीकॉप्टर मनी
जैसे सरकार कुछ कुछ पैसा सबका बैंक खाता में जमा कर देती है।
वो हेलीकॉप्टर मनी नहीं हुआ।
डायरेक्टली इन्फ्लक्स करती है इकोनॉमी।
हेलीकॉप्टर मनी कहते हैं इंपोर्टेड इन्वेस्टमेंट टू इकोनॉमी। आपके खाते में जनधन, अ, या सॉरी ये, अ, जो किसान निधि सम्मान योजना आ रहा है उसको आप हेलीकॉप्टर मनी नहीं कह सकते। आपने वही कहा ना अभी, डायरेक्ट खाते में जमा कर रही। गवर्नमेंट अगर कहीं से इंपोर्ट कर रही है इन्वेस्टमेंट, लाकर इकोनॉमी में इन्फ्लेक्स कर रही है, वो होता है। लेकिन ये तो अपने रिसोर्सेज से जनरेट करके किसानों को बांट रही है, ठीक है। तो फिस्कल पॉलिसी में ये आएगा क्योंकि इससे डिमांड बढ़ता है, ठीक है, पैसे का लेन देन है, खर्चा है, ठीक है। और इस तरह से क्या प्रोग्राम किए सरकार ने, जैसे मैंने आपके नोट्स में लिखा, हाँ बोलिए,
स्किल डेवलपमेंट में काम।
हाँ स्किल डेवलपमेंट, या इसने कहा जॉब, तो जॉब का कुछ डाटा दे दो। जैसे गवर्नमेंट ने कहा कोरोना काल में ही, हाँ मनरेगा वगैरह भी आएगा, five, five thousand plus I T Is, ये भी कहा। आपके झारखंड सरकार ने कहा अर्बन मनरेगा शुरू किया आपके झारखंड सरकार ने, मतलब जो माइग्रेट मजदूर यहाँ आ रहे थे उनको भी झारखंड सरकार ने मनरेगा जैसे स्कीम से जोड़ा। जो सिर्फ मनरेगा कहाँ होता है जनरली रूरल एरिया के लिए, लेकिन अर्बन मनरेगा भी लेकर आपका झारखंड सरकार आया। इसमें स्किल डेवलपमेंट भी जोड़ सकते हैं, आत्मनिर्भर भी जोड़ सकते हैं, और बहुत बड़ा एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड लेकर आई थी सरकार, इसमें सभी कुछ शामिल होगा। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, ये फंड लगभग था 1.2, हाँ 1 लाख करोड़ का, 1 लाख करोड़ का। और इसी के साथ सरकार ने एक दशमलव दो दो करोड़ किसान क्रेडिट कार्ड भी बांटने की मंजूरी दी। किसान क्रेडिट कार्ड अभी तक आपके 100% किसानों के पास नहीं, ओनली 49% फार्मर्स हैज केसीसी। तो सरकार ने सोचा केसीसी बांट देते हैं एक दशमलव दो दो करोड़ किसानों को। तो केसीसी पहले सिर्फ प्रोडक्शन के लिए दिया जाता था, लेकिन अब केसीसी कंजम्पशन के लिए भी दिया जाता है। मतलब किसान को भी अगर कोई जरूरत है तो वो कंजम्पशन के लिए केसीसी से अमाउंट निकाल सकता है। तो सरकार केसीसी में केसीसी को रिलीज करके या एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, तो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड कहाँ खर्च होगा? सिंचाई में, एग्रीकल्चर इक्विपमेंट्स में, इंफ्रास्ट्रक्चर में। तो उससे इकोनॉमी, रूरल इकोनॉमी बूम करेगी। मन, ये मनरेगा रूरल इकोनॉमी को बूम कराएगा, अर्बन मनरेगा माइग्रेंट लेबर के इश्यूज को सॉल्व करेगा। इधर मीडियम स्मॉल माइक्रो इंटरप्राइजेस के लिए लोन दिया तो इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेगा छोटे-छोटे उद्योगों। मतलब LTC voucher scheme service sector से लेके इंडस्ट्री सेक्टर से लेके सरकार small scale sector, rural sector, हर क्षेत्र में ध्यान दिया। मैन्युफैक्चरिंग या इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर में कह रही है चलो अभी बड़े-बड़े पुल नहीं बना सकते, आईटीआईज बनाएंगे, और कहा कि 5000 प्लस आईटीआईज कब तक, तो ईयर भी मेंशन है उसका। इस तरह से recent fiscal policy post Covid economy के बाद अर्थव्यवस्था में डिमांड को जनरेट करने के लिए लाया गया। ये सारे प्रयास आपको जॉट आउट करने पड़ेंगे अगर रिसेंट फिस्कल पॉलिसी पूछ देता है तो। अगर कहता है कि गवर्नमेंट डिमांड को बढ़ाने के लिए क्या कर रही है, पूछेगा, हो सकता है पूछे कि what do you think economy is facing या economy has crisis of low demand, situation of low demand, what do you think. तो ये फिस्कल पॉलिसी का सवाल है। अभी इकोनॉमी में कम डिमांड है या नहीं, तो कम डिमांड है तो उसके कारण क्या है पूछ सकता है। What are the reasons of low demand in economy. भारतीय अर्थव्यवस्था में निम्न मांग, अभी वर्तमान में निम्न मांग का कारण क्या है, तो कारण क्या है, पोस्ट ऑफ कोविड इकोनॉमी, उससे पैदा हुए उससे सिचुएशंस, अनएम्प्लॉयमेंट, यही है ना, पॉवर्टी, ठीक है, और रिसेंट में कोई गवर्नमेंट का जो उसने जिसकी वजह से, तो वो पास्ट में आप कुछ दे सकते हैं, जीएसटी, डिमोनेटाइजेशन, वो तो अभी था ही, उससे उबर ही रहे थे कि अचानक से क्या आ गया, कोरोना आ गया। तो बैकग्राउंड का भी दे सकते हैं कि अभी हम लोग पुराने सिचुएशन से जो रीजन थे, मेजर रीजन्स थे अर्थव्यवस्था में कुछ समय पहले के लो, लो डिमांड के, अभी तो हम लोग उससे निकल ही रहे थे कि कोरोना आ गया और because of corona unemployment has increase, poverty has increase, so low demand, और उस लो डिमांड को सरकार इस तरह से निपट रही है।
गेटिंग और नॉट? तो ये सारे रीजंस आपको लिखने होंगे। लॉकडाउन का वो पूछ सकता है आपसे कि लॉकडाउन सही डिसीजन है या नहीं, ये इंटरव्यू में। तो हम लोग मेंस के साथ इंटरव्यू भी देखते चलते हैं। अब क्या बोलेंगे, रोहित सही भी था और गलत भी था, ऐसा तो जवाब इंटरव्यू में दे ही नहीं सकते। अगर कह देता है बी स्पेसिफिक, फिर तो आप उसे चर्चा करने लगे दोस्त के जैसा, है ना। आप तो इंटरव्यूअर को स्ट्रांगली अपनी बातों को बताते हैं। और पहला स्टेटमेंट कभी भी ये नहीं होना चाहिए दोनों। अगर आपको मन में है इस तरह की बातें तो आप फॉर में और अगेंस्ट में चार चार पॉइंट बोल दीजिए सीधे, जैसा हम लोग मेंस आंसर राइटिंग में करते हैं, वहां भी बी स्पेसिफिक। पहला ये लाइन बोल के आप उसको कंफ्यूज कर रहे हैं कि आपका माइंड क्लियर नहीं है। अगर माइंड क्लियर है तो चार चार पॉइंट बता दो, गेटिंग और नॉट। तो इस तरह के भी सवालों से तैयार रहिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आपका टॉपिक टू पूरा हो गया, फिस्कल पॉलिसी, ठीक है। अब हम लोग टॉपिक नाइन्थ की तरफ चलते हैं, जो था मॉनेटरी पॉलिसी। जैसे जैसे एडमिशन लेते जाएंगे मोबाइल ऐप का एक्सेस मिलते जाएगा, नोट्स वहीं पर स्कैन होके हाथ से डलना शुरू हो जाएगा। वीडियो, वीडियो के ठीक नीचे नोट्स। तो जो भी ऑफलाइन में भी पढ़ेंगे नोट्स आपको वहीं से, पहले सोचा था whatsapp group में, लेकिन मुझे लगता है कि वो सही नहीं रहेगा। क्यों? तो वो आप एप्लीकेशन का एक्सेस लीजिए और वहां से आपको नोट्स मिल जाएगा, सबका अपना अपना नोट्स, किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं हो। जैसे व्हाट्सएप में ये भी दिक्कत आ सकती है कि आज ये दे दिया और कोई सोया रह गया आज सुबह, और वो नोट्स को फिर मिक्सअप कर रहा है, इसके बाद कौन है, इसके बाद कौन, तो लेक्चर वाइज वहां नोट्स अपलोड रहेंगे, तो आपको इजीली रिलेट हो जाएगा।
सर इस क्वेश्चन का आंसर नहीं मिल पाया कि लॉकडाउन हमारे लिए सही उपाय है गलत।
तो लॉकडाउन सही था ना, बारबेल स्ट्रेटजी हम लोगों ने अपनाया, हम लोगों के पास और कोई उपाय नहीं था। अगर हम लोग छोड़ देते, कुछ खुला छोड़ देते और कहीं कुछ वर्स्ट हो जाता, तब लोग बहुत ज्यादा मर जाते। तब देखा सेकंड लॉकडाउन में ऑक्सीजन सिलेंडर लेके लोग भागा भागी कर रहे थे। भारत की तो हेल्थ सिस्टम तो देख ही रहे हो। तो अगर उस समय हम लोगों ने डिसीजन, पता नहीं हम पढ़ा भी रहे होते नहीं, ससुर जी के साथ हम भी निकल जाते। हाँ, कोरोना में उनकी डेथ हो गई तो हो सकता है कि हम भी चले जाते, है ना। तो बच गए, भगवान से शुक्र मना रहे हैं। तो मॉनेटरी पॉलिसी, बहुत लोग तो मोदी का भी मनाने का कर रहा था कि किसी तरह मर जाए, उस सब प्रिडिक्ट कर रहा है कि अमित शाह को कोरोना हो जाएगा, हर्षवर्धन को हो जाएगा, और कह रहा है कि मोदी तो मर ही जाएगा कोरोना, बच गया लेकिन युग पुरुष नहीं।
चलिए आते हैं मॉनेटरी पॉलिसी। हम लोगों ने एक पार्ट अभी तक डील किया है कि अगर एग्रीगेट डिमांड ज्यादा या कम हो जाता है तो फिस्कल पॉलिसी इस सिचुएशन पे कैसे रिएक्ट करता है। How fiscal policy react to low aggregate demand और हाई एग्रीगेट डिमांड। अभी हमने यही देखा ना।
बारबल थ्योरी के अनुसार अगर जब फर्स्ट लॉकडाउन लगा बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो हुआ तो बारबल थ्योरी आया, मैंने कि जब फिर बाद में तो देखा गया कि कहीं कहीं इसको लिबरल कर दिया गया, कहीं कहीं
हाँ, तो बाद में पता चल गया ना कि कुछ नहीं है। अब देखो हम 9 दिन में आईसीयू में रहे, हमें कुछ नहीं हुआ, मास्क लगाते थे दो बढ़िया, और सैनिटाइजर यूज करते थे, कुछ नहीं हुआ।
वो फिर बारबल थ्योरी।
मतलब देन रियलाइज ना, देन गवर्नमेंट रियलाइज या पब्लिक रियलाइज। हम लोग पहले में तो घर से निकला था एक महीना, तुम बताओ, अब बाद में तब तुम्हें भी पता चल गया धीरे धीरे कि अब इसका कुछ मतलब, हम तो रिलैक्स हो गए थे, कोई मास्क लगाना भी छोड़ दिए थे। धीरे धीरे लोगों ने ये रियलाइज करना शुरू किया कि ये कुछ नहीं है, लेकिन था तो कोरोना से आप मना नहीं कर सकते, कोरोना तो अभी भी है, अभी भी हम में से किसी को भी हो सकता है, मतलब वो वायरस तो अब है, जैसे कैंसर है वैसे ही अब कोरोना है, अगर होता है तो लड़ना है, लेकिन अब उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लिए। अब देखिए अमेरिका में अभी फै-, फैल रहा है फिर से, तो वहां पर बूस्टर डोज मारा जा रहा है कि एक और डोज ले लो तब कोरोना नहीं होगा। तो अब अवेयरनेस बढ़ गई तो धीरे धीरे खोला गया चीजों को, है ना। तो अभी तक हम लोगों ने डील किया कि how fiscal policy deal with this situation, low aggregate demand और हाई एग्रीगेट डिमांड। क्लियर है ना अभी? अब यही सिचुएशंस को मॉनेटरी पॉलिसी भी डील करता है। ये काम है सरकार का, गवर्नमेंट का, और ये काम किसका है? आरबीआई का। आरबीआई को भी ये चीजें पसंद नहीं, लो एग्रीगेट डिमांड और हाई एग्रीगेट डिमांड। सरकार के साथ साथ आरबीआई की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इन्फ्लेशन को मेंटेन रखे। कह सकते हैं ना लो और हाई एग्रीगेट डिमांड के सिचुएशन को, इन्फ्लेशन को मेंटेन रखे, ना डिफ्लेशन होने दे ना इन्फ्लेशन ज्यादा होने दे। इस बात को सभी लोग समझ रहे हैं ना, ना इन्फ्लेशन ज्यादा होने दे और ना डिफ्लेशन कम होने दे, ना तो एग्रीगेट डिमांड ज्यादा होने दे ना एग्रीगेट डिमांड, मतलब कि आरबीआई का काम मैं ऐसे कह सकता हूं कि इन्फ्लेशन को मेंटेन करना, एग्रीगेट डिमांड लो और हाई के सिचुएशन को मैं ऐसे कह सकता हूं या नहीं? हाँ या ना बोलिए, नहीं तो मैं यही चार बार रिपीट करूंगा। कह सकते हैं ना कि आरबीआई अब मॉनेटरी पॉलिसी का अब काम क्या हो गया, या आरबीआई का काम क्या हो गया, to maintain इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन को हिंदी में महँगाई कहते हैं। तो आरबीआई का काम क्या हो गया? महँगाई को नियंत्रित करना, महँगाई को नियंत्रित करना। अब एक प्लेन क्वेश्चन जो बनता है, और सबसे पहले कि ये कौन है आरबीआई, या आरबीआई के अंदर में क्या मैकेनिज्म है जो इस ये काम करता है, इन्फ्लेशन को मेंटेन करने का काम करता है, उसका जवाब है MPC, monetary policy committee. RBI में इस काम को कौन अंजाम देता है? तो एमपीसी। तो एमसीक्यू वगैरह आ सकता है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या होती है, कब बना, पहले क्या था? तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के पहले था टीएसी, टेक्निकल एडवाइजर कमेटी, तकनीकी सलाहकार समिति नाम था, और यह है मौद्रिक नीति समिति। अब कहानी खत्म हो गलो बाबू रे, बैठो। एक सलमान खान का डायलॉग क्या था? एक तुम मुझ पे एहसान करना कि मुझ पे एहसान ना करना, क्या था? इस तरह से था ना कुछ, क्या था? यही था क्या? क्या एक बार फिर से बोलना। हाँ, एक एहसान करना कि तुम मुझ पे कोई एहसान ना करना। उसी पे बोल रहे हैं, वो ध्यान ही नहीं दे रहा है, तुम ही पे ये डायलॉग है मेरे भाई। सलमान खान के टाइप इसकी एंट्री हुई कि नहीं? मतलब कि हमको कोई मतलब नहीं, हम आएँगे अपने मर्जी से आएँगे, जो जो तुमको पढ़ाना है पढ़ लो, पढ़ा लो, हमें कोई फर्क इसका था या नहीं था एटीट्यूड। अब देर से आएगा तो ऐसे ही तुम लोगों को बोलेंगे। देर से आने का एक और रीजन है, मेरा पुराना बच्चा लोग सब जानता है। एक मेरा दोस्त था आशुतोष, उसको हम लोग आदू बोलते थे। तो आदू हमेशा वो क्लास में लेट से घुसता था। तो आदू, आदू से हम लोग बोले अबे हम लोग सब साथ में खेल रहे थे, बचपन की बात है स्कूल के, तो तू रह कहाँ जाता है? तो आदू कहता अबे तू समझता नहीं है ना, देर से घुसते हैं तो सब लड़की लोग देखती है। तो अब दो रीजन देख लो, एक कि तुमको कोई परवाह नहीं है कि सर जो पढ़ा रहे हैं पढ़ा रहे हैं मेरे काम का नहीं, और दूसरा तो टाइम से आओ। मॉनेटरी पॉलिसी मेंटेन करना है, इनका इन्फ्लेशन का काम आरबीआई का काम है इन्फ्लेशन मेंटेन करने का। तो आरबीआई के तहत एक मैकेनिज्म है एमपीसी, जिसको हिंदी में कहते हैं मौद्रिक नीति समिति, मौद्रिक नीति समिति, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। तो ये जो घटना है ये 2016 का है। उस समय आरबीआई एक्ट में अमेंडमेंट करके ये एमपीसी लाया गया। उसके पहले की जो कहानी थी वो थी टीएसी की, टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी। एमपीसी के पहले टीएसी होता था। अब क्या होता था दोनों और कैसे टीएसी से अलग है एमपीसी। टीएसी के बाद आया एमपीसी, इसके मतलब कि टीएसी में कुछ जो कमी होगी उसको एमपीसी में दूर किया गया होगा। तो टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी में यहाँ पर गवर्नमेंट और आरबीआई के मेंबर्स होते थे जो कि डिसीजन लेते थे कि रेट्स को कम करें या ज्यादा, मतलब महँगाई को कम करने के लिए कुछ आरबीआई के पास रेट्स होते हैं, अभी वही आगे पढ़ेंगे टूल्स ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी में। तो उस रेट्स को कम करें या ज्यादा, आप देखते होंगे कि रेपो रेट, बैंक रेट कम किया जाता है, बढ़ाया जाता है, वही कहानी। तो किसका जिम्मेदारी है? तो एमपीसी का जिम्मेदारी है, आरबीआई के अंदर एमपीसी वही करता है वो रेट को कम या ज्यादा। उसके पहले था टीएसी, तो टीएसी में आरबीआई भी था और गवर्नमेंट का भी रिप्रेजेंटेटिव था,
टीएससी का सर फुल फॉर्म।
तकनीकी सलाहकार समिति, टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी। अब इस टीएसी में गवर्नमेंट का भी मेंबर था और आरबीआई का भी मेंबर था। और जब वोटिंग होती थी तो मान लो कि अगर ये सिचुएशन है कि दो दो के वोटिंग से यहाँ पर टाई हो गया, मतलब कि यहाँ गवर्नर भी कह रहा है, गवर्नर का एक दोस्त भी कह रहा है कि नहीं रेट बढ़ना चाहिए, यस के फेवर में कह रहा है, और गवर्नमेंट कह रहा है कि नहीं बढ़ना चाहिए, और दोनों ने कह दिया कि रेट नहीं बढ़ाएँगे। ठीक है, अब गवर्नमेंट ऐसा क्यों करती है ये तुम लोगों को सवाल पूछना चाहिए। गवर्नमेंट कभी-कभी जब आरबीआई को इन्फ्लेशन कंट्रोल करना होता है तो आरबीआई इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए क्या करेगी, पैसा बढ़ाएगी या कम करेगी बताओ? पैसा कम करेगी। पैसा कम करेगी तो तुम लोगों के पास अगर पैसा कम हो जाएगा तो डिमांड कर पाओगे? नहीं। तो डिमांड नहीं कर पाओगे तो गवर्नमेंट का नुकसान होगा या नहीं होगा? गवर्नमेंट हर पाँच साल के बाद आपको एक रिपोर्ट कार्ड देती है कि look GDP in this five year is this, this much, कहती है या नहीं कहती? मोदी अपना इलेक्शन में चीख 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 के यही कहलाएगा कि दस प्रतिशत से समृद्धि हुई, बारह प्रतिशत से समृद्धि हुई। बाद में भले ही टीवी स्टूडियो में बोलेगा कि इंक्लूसिव ग्रोथ नहीं हुआ, गरीब गरीब हो गए, अंबानी का तुम प्रॉपर्टी बढ़ा दिया, ये सब बात की बात है। लेकिन पहले क्या देखा जाता है? जीडीपी। तो जीडीपी कैसे बढ़ेगी? इकोनॉमी में बिना डिमांड के बढ़ेगी? तो गवर्नमेंट जो होती है ना, ये इन्फ्लेशन का ना ध्यान नहीं रखती है कभी-कभी अपने रिपोर्ट कार्ड के चक्कर में। काम है गवर्नमेंट का भी इन्फ्लेशन कंट्रोल करना, लेकिन कभी-कभी गवर्नमेंट शॉर्ट साइटेडनेस, शॉर्ट साइटेडनेस होता क्यों है गवर्नमेंट में? क्या गवर्नमेंट खराब होती है? नहीं, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंसेस, राजनीतिक भी कुछ रोटी सेकनी होती है कि जीडीपी अगर खराब हो जाएगा तो अगले बार कोई वोट, चलो कोई बात नहीं, कुछ चीजें महँगी हो जाती है तो ये जनता तो बुद्धू है, इसको क्या पता, इधर इनकम बढ़ेगा इधर महँगाई जान मारेगी। इन जनता अगर समझदार होती, आपको अगर पैसा बढ़ रहा है, कीमतें भी बढ़ रही है, तो आपको कोई बढ़ोतरी, कोई इंक्रीमेंट मिल रहा है? आपको सैलरी दस रुपए बढ़ा दे और बारह रुपए आपका इन्फ्लेशन में चला जाए तो कोई फायदा हुआ?
तो सरकार सोचती है कि पब्लिक तो बुद्धू है, हम दिखाएँगे कि जीडीपी 12% से बढ़ा, भले ही महँगाई के कारण उसकी कमर टूटी क्यों ना रहे। तो राजनीतिक रोटी अगर सेकनी होती है, अगर पॉलिटिकल सिचुएशंस ऐसा हो जाता है कि नहीं हमें एग्रीगेट डिमांड दिखाना ही दिखाना है, हम इसके साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं, तो शॉर्ट साइटेडनेस वाली जो गवर्नमेंट रहती है, जो दूर का नहीं सोचती और पब्लिक को खुश करने की नीति अपनाती है, वैसे कुछ गवर्नमेंट होती है वो इन्फ्लेशन का ख्याल नहीं रखती, उसमें इन्फ्लेशन बढ़ जाता है, वो डिमांड को बढ़ाना चाहती है। तो आरबीआई को तो इन्फ्लेशन कंट्रोल मेन जिम्मेदारी आरबीआई की इन्फ्लेशन कंट्रोल, तो ये कह-, कहता है कि नहीं रेट का पैसा कम करेंगे, हम रेट का भी छोड़ो पैसा कम करेंगे। तो पैसा कम करने के लिए कह रहा है कि हम यस करेंगे, और ये कह रहा है क्या कि नो। अगर इसने दोनों में टाई हो गया तो टाई होने के बाद इस गवर्नर का, ये कहता था ना कि टीएसी में ये गवर्नर जो कह देगा सो होगा, मतलब सॉरी आरबीआई जो होगा, जो मेजोरिटी होगा, मतलब ये यहाँ पर अगर दो वोटिंग आ गई, यहाँ भी दो वोटिंग आ गई, तो यहाँ कहता था कि मेजोरिटी यहाँ पर डिसाइड नहीं करेगा, यहाँ पर जो डिसीजन ले लिया गया और गवर्नमेंट का उसमें इन्फ्लुएंस होता था, इसमें आरबीआई कोई डिसाइडिंग अथॉरिटी नहीं होता था, इसमें आरबीआई कोई डिसाइडिंग अथॉरिटी नहीं, गवर्नमेंट ने जो कह दिया, और जनरली आरबीआई का गवर्नर गवर्नमेंट का आदमी होता था, तो वो गवर्नमेंट के फेवर में डिसीजन ले लेता था टाई होने के बाद भी, क्योंकि आरबीआई जो होता था वो गवर्नमेंट अपॉइंटी होता था, तो ये गवर्नमेंट के अगेंस्ट में नहीं जाता था। अभी भी ये गवर्नमेंट अपॉइंटी है, लेकिन अभी एमपीसी में बदल क्या गया कि टीएसी अगर हो जाता है, अगर अगर टीएसी में पहले की तरह टाई हो जाता है तो governor will have a casting vote, ये अभी इसमें लिख दिया गया है अमेंडमेंट करके कि governor will have a casting vote, मतलब गवर्नर जो कह देगा वो निर्णायक होगा, मतलब कि गवर्नमेंट गवर्नर को कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी गई और कास्टिंग वोट दे दी गई। रिस्पॉन्सिबिलिटी ये दे दी गई कि इन्फ्लेशन जो है वो 2 से 6% तुमको मेंटेन करना पड़ेगा। मार्च 2021 तक का ये बात था कि इन्फ्लेशन अपने देश में कितना मेंटेन करना होगा, 2 से 6%। और अगर 6% से इन्फ्लेशन बढ़ जाता है या 2% से इन्फ्लेशन कम हो जाता है, डिफ्लेशन का सिचुएशन हो जाता है, तो गवर्नर will be responsible, ये फिक्स कर दिया गया। पहले ऐसा नहीं था, गवर्नमेंट गवर्नर अकाउंटेबल नहीं था। तो नई एमपीसी नीति में गवर्नर को अकाउंटेबल बनाया गया, कहा कि अगर इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो आपको जवाब देना होगा। तो अब गवर्नर, अब इस गवर्नर पर जिस पे जिम्मेदारी भी दे दी गई निर्णय के लेने के क्षमता के साथ, तो ये गवर्नमेंट का बात मानेगा?
पहले क्या होता था, एक रघुराम राजन गवर्नर आए थे, उनको जेम्स बॉन्ड मैं कहता हूं, वो अपनी मर्जी से डिसीजंस लेते थे, वो गवर्नमेंट की बात को नहीं मानते थे। उन पे यही दबाव गवर्नमेंट कहता था कि तुम मेरा बात मानो। तो देखो उसमें वित्त मंत्री उस समय थे अरुण जेटली, दोनों में अनबन बना रहता था। और लास्टली में ग-, रघुराम राजन यहां से छोड़ के चले गए। कुछ गवर्नर जो फ्री माइंड से काम करने आते हैं, अब इस एमपीसी में फ्री माइंड से काम कर पाए, कहेंगे ठीक है जिम्मेदारी मेरे को लेना है ना, 2 से 6% इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन को, इसको डिजायर्ड लेवल ऑफ इन्फ्लेशन कहते हैं, मुद्रास्फीति की इच्छित दर। कहता है ठीक है मेरा काम है ना कंट्रोल करना, मैं अपना निर्णय लूंगा और मैं इसको कंट्रोल करके दिखाऊंगा। अब गवर्नमेंट जो है अगर इस पे दबाव डालती है तो ये दबाव में काम करने के लिए तैयार नहीं हो सकता। अगर ये पिछलग्गू होगा, चमचा होगा तो अभी भी बात मानेगा, लेकिन टीएसी से एमपीसी एक मायने में सिर्फ बेटर है कि इसमें लोकतंत्र को बहाल करने की कोशिश की गई है। फुल्ली तरह से इसमें बहाल नहीं हुआ है, लेकिन लोकतंत्र को बहाल करने की कोशिश की गई है। MPC has more democracy than TAC. वो डेमोक्रेसी, वो लोकतंत्र कैसे दिख रहा है कि यहां पर एमपीसी में मेजोरिटी will decide कि अगर 2-2 का टाई भी हो गया तो गवर्नर जो कहेगा वो होगा। ये नहीं कि जो गवर्नमेंट कह देगी गवर्नर उसका बात मान लेगी। और गवर्नर को अब रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि तुम लायबल होगे, तुम्हें जवाब देना होगा। अगर इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा तो गवर्नर अपना रिस्क पे काम करेगा, गवर्नर अब सरकार की बात को नहीं मानेगा। लेकिन गवर्नर अगर चमचा होगा, सोचेगा कि चलो 2 साल और बढ़ा देगा, कहीं इधर उधर रिटायरमेंट के बाद भी कोई जॉब लेना है, तो ये सरकार का बात मानेगा। इसका मतलब पूरी तरह से तो नहीं, लेकिन फिर भी कुछ हद तक MPC has more democracy than TAC. पहले टीएसी में गवर्नर का कोई नहीं चलता था मेरे भाई, गवर्नर कठपुतली था, गवर्नर को नचाया जाता था। और दोनों का सिस्टम का काम है इन्फ्लेशन कंट्रोल करना, लेकिन वही गवर्नमेंट शॉर्ट साइटेडनेस होती है। गवर्नमेंट हमेशा देश के दूरगामी अर्थव्यवस्था के अच्छे बेहतर के लिए सोच नहीं पाती, तो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंसेस के कारण वो इस तरह से डिसीजन लेती। तो आरबीआई में अब मॉनेटरी पॉलिसी को अंजाम देने के लिए एक नई संस्था बन गई है एमपीसी। तो एमपीसी से क्वेश्चन आ सकता है कि ये कब बना, कब अमेंडमेंट हुआ, इसके पहले क्या था, वर्ष में ये कितनी बार मिलेगा, तो कहता है कम से कम 4 बार मिलेगा। Governor has casting vote, governor निर्णायक मत ले सकता है। Governor has to maintain the desirable rate of inflation. वर्ष में कम से कम 4 बार, 4 बार से अधिक कितने भी बार मिल सकता है, हर महीने मिल सकता है, कोई इश्यू नहीं है, लेकिन कम से कम 4 बार जरूर मिलेगा। ये सब एमपी, एम, ये एमसीक्यूज में हो सकता है।
इंटरव्यू में यहाँ से भी पू-, पूछा जा सकता है कि what do you think how MPC is better than TSC, पूछा जा सकता है। तो MPC has more democracy than TSC, MPC में डेमोक्रेसी लोकतंत्र ज्यादा विद्यमान है, ये भी हो सक-, हो गया। तो इस, इससे एमसीक्यूज आ सकते हैं कि एमपीसी डिटरमाइंस मॉनेटरी पॉलिसी। चलो अब आते हैं कि एमपी मॉनेटरी पॉलिसी में, मौद्रिक नीति में आरबीआई इन्फ्लेशन कंट्रोल करेगी, यही काम करना है इसका, इन्फ्लेशन कंट्रोल। तो आरबीआई के पास ना दो टूल्स होते हैं, एक को कहा जाता है डायरेक्ट, ये क्या कहा जाता है, क्वालिटेटिव टूल्स और क्वांटिटेटिव टूल्स। क्वालिटेटिव टूल्स और क्वांटिटेटिव टूल्स, क्वांटिटेटिव टूल्स, ये दो टूल्स होते हैं। इसको कहते हैं क्वालिटेटिव, इसको कहते हैं हिंदी में गुणात्मक, गुणात्मक उपकरण, और क्वांटिटेटिव इसको कहते हैं मात्रात्मक। तो मात्रात्मक टूल, मात्रात्मक उपकरण और क्वालिटेटिव गुणात्मक उपकरण, ये दो टूल्स होते हैं जिससे आरबीआई इन्फ्लेशन कंट्रोल करने का काम करती है। क्वांटिटेटिव में क्या होता है, क्वांटिटेटिव का मतलब, मात्रात्मक का मतलब किसी तरह मनी सप्लाई की मात्रा को क्या करना है, कम करना है। क्वांटिटेटिव का मतलब यही। इसके लिए आरबीआई बहुत सारे रेट्स को यूज करती है। पहला रेट है आपका बैंक रेट, दूसरा है रेपो रेट, तीसरा है रिजर्व रेपो रेट। एक बैंक रेट का छोटा भाई होता है मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट। उसके बाद होता है सीआरआर, सब सुने होंगे आप लोग, सब पढ़े होंगे, एसएलआर। उसके बाद होता है ओपन मार्केट ऑपरेशंस। जनरली यही टूल्स है और सबसे मेजर टूल्स जो है वो है रेपो रेट। आप देखेंगे कि ज्यादातर आपको चर्चा रेपो रेट का मिलता है, अभी ये सबसे ज्यादा यूज होने वाला चीज।
सर अभी एमपीसी में इन्फ्लेशन कितना?
2 से 6% तक रखने का टारगेट है, दो से दो हज़ार इक्कीस तक, मार्च 2021 तक। कोरोना के बाद इसमें डिसीजन नहीं लिया गया। ये जो डिजायर्ड लेवल ऑफ इन्फ्लेशन है 4% प्लस माइनस 2, ये डिजायर्ड लेवल ऑफ इन्फ्लेशन था मार्च 2021 तक गवर्नमेंट को ये निर्णय फिर लेना था कि अब डिजायर लेवल ऑफ इन्फ्लेशन हमारा कितना, मतलब कितनी महँगाई हम टॉलरेट कर सकते हैं, इसका मतलब यही था। तो 4% प्लस माइनस 2 का मतलब 2 से लेकर 6%, 2 से लेकर 6%। तो ये 2021 तक था।
अगर दो से कम हो तो
तो ये कैसे था कि आपके अर्थव्यवस्था में जितनी जीडीपी होती है, इसी जी-, अगर ये जीडीपी बढ़ रही है, अगर इस जीडीपी में मनी सप्लाई बढ़ रही है, तो आप बढ़े, अगर आपके पास पैसा बढ़ रहा है तो आप महँगाई ज्यादा टॉलरेट कर सकते हो या नहीं कर सकते हो? कैसे निकालेंगे कि हम कितना महँगा सामान ले सकते हैं? जेब में जितना ज्यादा पैसा होगा, गेटिंग और नॉट? तो इकोनॉमी में जितना ज्यादा पैसा होगा, जितनी ज्यादा मनी सप्लाई होगी, उतना हमारा इन्फ्लेशन का डिजायर लेवल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। टॉलरेशन हमारा इन्फ्लेशन के लिए बढ़ जाएगा। महँगाई ऐसे ही बढ़ती है। घी का कीमत जो है 1 रुपए से बढ़कर 800 रुपए किलो ऐसे ही नहीं हुआ। आपके पास इनकम बढ़ा तो आप अपने बढ़े हुए इनकम से 1 रुपए के जगह 2 रुपए किलो घी खरीदने लगे, फिर इनकम बढ़ा तो फिर आप 3 रुपए किलो घी पर खरीदने लगे। इस तरह से बढ़ते बढ़ते कीमतें ऐसे ही बढ़ते। कीमतों का बढ़ना कोई गलत, थोड़ा सा अगर कीमत, अगर इस पेन का कीमत बढ़ जाए 10 रुपए से 11 रुपए, तो प्रोड्यूसर इसमें प्रोडक्-, प्रोडक्शन करने में इंटरेस्ट लेने लगेगा। आगे अभी हम लोग इन्फ्लेशन में ये सब सारी चीजें पढ़ेंगे। प्रोडक्शन करने में प्रोड्यूसर इंटरेस्ट करने लेने लगेगा, अरे इसकी कीमत बढ़ रही, इसका मतलब क्या, कीमत बढ़ने का मतलब क्या, इसका डिमांड है, तो जिस चीज का डिमांड है उसका वो प्रोडक्शन करेगा। तो अर्थव्यवस्था में कीमतें को बढ़ने से production, producer will get encouragement, producer will produce more, then more employment, more demand, more income, getting और नॉट। तो ये प्र-, कीमतों का बढ़ना गलत नहीं है, तो कीमतें बढ़ती हैं लेकिन साथ-साथ में आपकी इनकम बढ़नी चाहिए। अगर जीडीपी बढ़ रहा है तो आपका टॉलरेशन लेवल बढ़ता जाता है। तो अभी जीडीपी माइनस में चला गया तो गवर्नमेंट के पास था कुछ सोचने के लिए कि हम कितना मांगे, यहाँ भूखे मरने की नौबत आ रही है, और वो डिजायर लेवल ऑफ इन्फ्लेशन निकालेगा। अभी let the thing settle down, government will decide. सब कुछ शांत हो जाएगा तो सरकार सोचेगी कि कितना महँगाई अर्थव्यवस्था झेल सकती।
सामान्य समय में अगर दो प्रतिशत से अगर कम चला जाता है तो फिर क्या बुरा अच्छा रहेगा कि बुरा रहेगा?
अभी इस समय अगर 2% से कम चला जाता है, इसका मतलब कि आपका इकोनॉमी में प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, तो ये तो गलत इंडिकेटर है ना, डिफ्लेशन तो गलत है। अगर 4% है, 3% है, 5% है, इसका मतलब ये 2 से छः, चार का जो छः का जो ब्रैकेट था यही हमारा था ना 2021 तक। तो 2022 में अभी बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर में बदलाव तो नहीं आ गया, आपको नौकरी तो नहीं मिल गई, तो बहुत सारे सर्कमस्टांसेस बदले नहीं, लेकिन कोरोना आ गया। तो कोरोना के आने से डिफ्लेशन का खतरा है। इसका मतलब इन्फ्लेशन बढ़ना, मतलब 4%, 5%, 6%, 7% बढ़ेगा इन्फ्लेशन। बीच में महँगा हो गया था सारा सामान, तेल देख रहे थे, तेल भी अभी भी महँगा है, गेटिंग और नॉट।
एक चीज और इसमें जान लो, अभी करंट अकाउंट सरप्लस हो गया था इकोनॉमी में, ये चीज आपने ऑब्जर्वेशन किया था पेपर में?
Yes sir.
Current account surplus, current account surplus का मतलब मुझे कोई बतला दीजिए, इससे क्या समझते हैं?
Yes
करंट अकाउंट सरप्लस बीओपी का पार्ट होता है ना, करंट अकाउंट कैपिटल अकाउंट, चालू खाता पूंजी खाता, तो चालू खाता में अभी सरप्लस हो गया था। और एक फैक्ट और इसके साथ लिख लो, अभी आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, ये एक समय कोरोना के बाद डॉलर 542 बिलियन हो गया, अभी और हो सकता है 600 बिलियन हो रिसेंट डाटा। मतलब तुम्हारे पास विदेशी मुद्रा भंडार इतना हो गया था जी कोरोना के समय, और करंट अकाउंट सरप्लस भी था। इसका मतलब मुझे कोई बतला दीजिए।
sir lockdown के कारण ट्रांसपोर्टिंग कम हो गया तो फ्यूल हम बाहर से कम इंपोर्ट
बिल्कुल सही जवाब नितेश तिवारी, आपने मेरा इकोनॉमिक्स का कक्षा अच्छे से किया है, बधाई हो। इसका मतलब कि करंट अकाउंट सरप्लस का मतलब कि आप यहाँ पर अगर एक्सपोर्ट करते हैं ना, निर्यात करते हैं, तो ये हमेशा घाटे में रहता है। यहाँ पर दो ही कंपोनेंट होता है मेजर, एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट। और अगर एक्सपोर्ट कम होता है इंपोर्ट से तो इसको कहते हैं बीओटी हो गया है, बैलेंस ऑफ ट्रेड डेफिसिट हो गया है, व्यापार घाटा इसको हिंदी में बोलते हैं, balance of trade deficit if export less than import. तो export, export less than import, अगर एक्सपोर्ट कम होगा तो आपके पास विदेशी मुद्रा भंडार क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। आप कुछ बेच नहीं रहे हैं, बेचेंगे तभी तो विदेशी मुद्रा आएगी। अमेरिका वाला आएगा किस चीज में खरीद के ले जाएगा, यहाँ से डॉलर में ले जाएगा ना या रुपए में, डॉलर में ले जाएगा। इसका मतलब अगर हम एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं तो हमारा विदेशी मुद्रा भंडार क्या होगा, कम होगा। लेकिन यहाँ पर देखो विदेशी मुद्रा भंडार भी बढ़ रहा है और यहाँ पर हम लोग एक्सपोर्ट भी कम कर रहे हैं और करंट अकाउंट सरप्लस भी है। तो इसका रीजन यही था कि हमारा यहाँ इंपोर्ट बिल्कुल क्या हो गया था, बंद। हमारी अर्थव्यवस्था बंद थी, तो जो बहुत ज्यादा हमारी निर्भरता है तेल पर, तेल सरसों तेल नहीं पेट्रोल, जो हमारी बहुत ज्यादा निर्भरता है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पर, उसका आयात क्या हो गया था, कम। लॉन्ग ड्राइव पे जाना बंद हो गया था, लोग जॉब पे जाना बंद कर दिए थे।
तो सर इसका कारण लोड डोमेस्टिक लोड
हाँ बिल्कुल वो भी होगा, लेकिन करंट अकाउंट सरप्लस जो है ना, ये मेजर हमारा एक्सपोर्ट और इंपोर्ट इंक्लूड करता है। ओवरऑल यहाँ पर आयात जो था आपका कम हो गया था, इंपोर्ट आप कम करने लगे थे। आप एक्सटर्नल सेक्टर जब पढ़ेंगे तो उसमें बीओपी एक चैप्टर आता है, ये BOP is related to external economy, बाह्य क्षेत्र। घर की बात तो अपनी है, बाद में कर लेंगे। यहाँ पर हम एक्सटर्नल इकोनॉमी, ये करंट अकाउंट सरप्लस बीओपी का भाग है, बाह्य क्षेत्र की बात कर रहे हैं। ये एक देश का दूसरे देश से लेखा जोखा है, हम क्या उसको बेचते हैं और क्या वहाँ से लेते हैं। तो अभी डोमेस्टिक डिमांड का तो बहुत सारा रीजन है। डोमेस्टिक आपने देखा कि निम्न मांग क्यों हो गया कोरोना के बाद, जब सब कुछ बंद है, जॉब नहीं है, बेरोजगारी है, गरीबी है, तो लो डिमांड। लेकिन करंट अकाउंट सरप्लस हो जाने का मतलब यह है कि लोग सोना इंपोर्ट नहीं करने लगे और ऐसे गोल्ड ज्वेलरी ले रहे हैं। जो जनरली हमारा गोल्ड क्या है, विदेशों से आता है, हमारी निर्भरता है उन पर, तो हम लोग उनको पेमेंट करते हैं हार्ड करेंसी में, मतलब डॉलर में, तो हमारा फॉरेन एक्सचेंज डिप्लीट होता है, तो करंट अकाउंट सरप्लस नहीं रहता। जनरली चालू खाता घाटा ही होता है किसी भी अर्थव्यवस्था का, घाटा होना कोई बहुत बड़ी बात करंट अकाउंट में नहीं है। लेकिन यहाँ पर करंट अकाउंट सरप्लस है, इस सरप्लस का मतलब कि आपका एक्सपोर्ट क्या हो गया है, आपका एक्सपोर्ट उस समय बढ़ चुका था, और उसका रीजन क्या था, कौन बतलाएगा एक्सपोर्ट बढ़ने का रीजन?
मेडिकल।
इसमें आप पीपीटी किट बेच रहे थे और आप मेडिसिन, आप देखो जो भी गवई वगैरह जो इन्वेस्टमेंट किया इंडिया के medicine medical pharma pharmaceutical company में इन्वेस्ट किया, तो जो हम लोग टीका का इंपो एक्सपोर्ट कर रहे थे, पीपीटी किट एक्सपोर्ट कर रहे थे, उन सबसे हमारा क्या हो गया, एक्सपोर्ट बढ़ गया और हमारा इंपोर्ट कम हो गया, तो ओवरऑल हमारा करंट अकाउंट सरप्लस हो गया। हमारा एक मेजर इंपोर्ट आइटम गोल्ड भी है, और शादियाँ में रोक लगा दिया, दस लोगों की शादी, एक दुल्हा दुल्हन जाएगा, झारखंड में तो यही कह दिया था ना, लड़का लड़की जाएगा शादी करके आ जाएगा, या ग्यारह लोग कहा था जी, ग्यारह लोग कहा था। वो ग्यारह में पंडित थोड़े ही ना आता है, ग्यारह में पहले देख लो घर में माँ बाप भाई बहन,
वो सब सब खाता
पंडित के बिना भी शादी हो गई। तो करंट अकाउंट सरप्लस यहाँ आपके देश में इकोनॉमी में जनरेट हो गया और यहाँ पर विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ गया। कैसे? एक इसका बहुत बड़ा रीजन है कि विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ने का, जब ये करंट अकाउंट सरप्लस जनरेट हुआ तो विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ने का रीजन, सरप्लस बढ़ने का रीजन कि हम लोगों का खर्चा पेट्रोल पर बहुत कम और पेट्रोल की कीमतें लगातार बढ़ते गई। पेट्रोल की कीमतें लगातार हम लोग बढ़ने, बढ़ाते रहे, बढ़ाते रहे। मोदी को बहुत गालियाँ मिली कि पेट्रोल का दाम क्यों बढ़ा रहे हो, लेकिन वो ये भंडार इकट्ठा कर रहा था।
पेट्रोल का, ये फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का भंडार। जब इकोनॉमी आपकी जैसे ही थोड़ी सी बैलेंस हुई कोरोना के बाद, जब विश्व को कोविड, पोस्ट कोविड इकोनॉमी के बाद नजरिए को डालेंगे तो इंडिया में ग्रोथ रेट अचानक से बढ़ने लगा। आप यहाँ का देखिए कि ग्रोथ रेट बढ़ रहा, क्यों? तो सबसे अब काम तो होना ही है, लोगों को इन्वेस्ट तो करना ही है, तो उनको इंडिया में स्कोप दिख रहा है, यहाँ के गवर्नमेंट में उनको विश्वास है, और इस वजह से फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बढ़े और आपका विदेशी मुद्रा भंडार भी जमा हो गया। ये दो जो फैक्टर है, करंट अकाउंट सरप्लस का जमा होना, विदेशी मुद्रा भंडार का जमा होना, ये पोस्ट कोविड इकोनॉमी के बाद फिस्कल पॉलिसी के स्ट्रांग होने को दिखाता है कि हमारी जो हाल की राजकोषीय नीति में जो कदम है वो ये इकोनॉमी के स्ट्रांगनेस को इंडिकेट करते हैं। तो जो कंक्लूजन लिखेंगे ना फिस्कल पॉलिसी में, उसमें इस तरह के डाटा देंगे कि हमारा चालू खाता घाटा, चालू खाता सरप्लस है, विदेशी मुद्रा भंडार है, देश का जीडीपी इतना बढ़ रहा है, तो जो हमारी राजकोषीय नीति में निर्णय लिया गया है वो सब क्या है, ऑल is, इस तरह से उसको कंक्लूड करना था। चलिए अब आते हैं इस पे। डिजायर्ड लेवल ऑफ इन्फ्लेशन दो से चार प्रतिशत, दो से छह प्रतिशत। तो बच्चे ने पूछा कि कैसे ये कैसे डिटर्म, क्यों अभी डिटरमाइन नहीं हुआ या 2022 में क्या है? तो चूंकि 2022 में अभी तक हम लोग सेटल नहीं हुए, इकोनॉमी अभी भी कोविड से निकल रही है, तो जो जीडीपी का स्तर होगा वही स्तर डिटरमाइन करेगा आपका डिजायर्ड लेवल ऑफ इन्फ्लेशन। जो जीडीपी का स्तर होगा, अगर जीडीपी बढ़ रही है तो हम बढ़े हुए जीडीपी से कुछ महंगे सामान खरीद सकते हैं। अगर आपकी इनकम बढ़ रही है तो आपका हो सकता है कि इन्फ्लेशन का टारगेट सरकार बढ़ा दे। टारगेट बढ़ाने का मतलब क्या, सरकार ये कहेगी कि ठीक है आप पांच से नौ प्रतिशत तक का इन्फ्लेशन डिजायर्ड लेवल होगा, मतलब अगर इतना डिजायर्ड लेवल ऑफ इन्फ्लेशन है तो कोई चिंता की बात नहीं, इकोनॉमी में सब कुछ ठीक चल रहा है, इतनी महंगाई हम टॉलरेट कर सकते हैं। तो जीडीपी बढ़ने के हिसाब से ये desired level of inflation change होता है। तो आगे आइए, एमपी में हम लोग देख रहे थे कि क्वांटिटेटिव कंट्रोल में कुछ इस तरह के रेट्स होते हैं और इस रेट्स में मेजर रेट्स रेपो रेट होता है। इसको बढ़ाने और घटाने से मनी सप्लाई पर क्या होता है, फर्क पड़ता है। आरबीआई को अगर मनी सप्लाई कम करना हो, ज्यादा करना हो, तो इस रेट्स का वो यूज करती है। आप समय समय पर देखते होंगे कि रेपो रेट बढ़ा देती है, रेपो रेट कम कर देती है, इस तरह के लक्षण आप देखते होंगे। कुछ क्वालिटेटिव टूल्स होते हैं जिसमें इस तरह के चीजें आते हैं। क्वालिटेटिव का मतलब हिंदी में इसको कहते हैं गुणात्मक, हिंदी में कहते हैं गुणात्मक, क्वालिटेटिव मतलब कि पैसा के क्वालिटी में चेंज कर देना।
उसके गुण में परिवर्तन कर देना, कैरेक्टरिस्टिक्स में परिवर्तन कर देना। आप कभी गए होंगे बैंक और बैंक से बोले होंगे कि चेक दिए होंगे, कहे होंगे मुझे 5 लाख आज चाहिए, तो बैंक मैनेजर चेक देखा होगा, आपका मुंह देखा होगा, फिर कहा होगा कि 1 लाख रुपया मिलेगा। ऐसा हुआ है किसी के साथ? आप हुआ है या नहीं हुआ? देखो अनुज के साथ हुआ। तो अनुज समझा होगा, अरे मेरा मुंह ऐसे क्यों देख रहा है, मेरा तो पैसा तो है ना। मतलब वहां आपके क्रेडिट वर्दीनेस पे सवाल नहीं है, लेकिन वो आपके बॉडी को देखता है, आपके कपड़े को देखता है और आप, आपको देखता है कि ये कितना हमसे लड़ सकता है इसके लिए, और उसको देखते हुए वो कहता है आपको हम 1 लाख देंगे, आपको 5 लाख भी दे सकता है, लेकिन वो देखता है कि बच्चा कितना जिद्दी होगा। अगर बूढ़े अंकल जी होंगे तो उसको समझा देगा कि आगे वाला ब्रांच में चले जाइए ना चाचा, यहाँ ये सब काम आजकल नहीं हो रहा है, बगल वाला ब्रांच में चले जाइए, ऐसे भी कह देता है। अच्छा चाचा जी फिर अपना छतरी लेके दूसरे ब्रांच में चले। ऐसा देखे हो या नहीं देखे हो? ऐसा मेरे साथ भी हुआ है। मेरे पापा गए दिल्ली में बैंक में, अपना यहाँ का एक कौन सा चेक होता है, मल्टी सिटी चेक, यहाँ का उनका चेक था, वो लेके गए दिल्ली में, रजिस्ट्री थी एक फ्लैट की। तो बैंक वाला कहता है कि पैसा आज नहीं मिलेगा, कल आइएगा। और मैं वहाँ रजिस्ट्रेशन ऑफिस में पापा को फोन कर रहा हूँ, आए नहीं, लेके बुलाया था मैंने, हम पापा को फोन कर रहे हैं कि आए नहीं, करा रही बैंक वाला कह रहा है कि आज नहीं मिलेगा कल, सो कल रजिस्ट्री नहीं होगा। अब हम पैसा लेके पहुंचे हुए हैं वहां, रजिस्ट्री होनी है। अब पापा इधर गए, बैंक वाला इनको मना, तो वहां पर जब पहुंचा तो दो एसआई को, आपके जैसे एसआई बैठे हुए थे वहां पर, बैंक मैनेजर, अब दो एसआई बैठा हुआ बैंक मैनेजर और ताव में, पैसा नहीं मिलेगा। हम बोलेंगे मारे जूता खोल के तुमको 4 जूता यहीं पर, पैसा नहीं मिलेगा। किस नियम से तुम बता रहे हो कि पैसा नहीं मिलेगा? ऐसा ही मैंने भी बोल दिया गुस्से में। एसआई भी मेरा मुंह देख रहा है, तो भाई एसआई तो थाने में है ना, वहाँ बैंक में थोड़ा ही ना है। और वो मेरे साथ, हम उसके साथ अभी जूता मारने वाले, अभी तो बोला ही, अभी तो मारेंगे तब तो। बैंक मैनेजर का ही एसआई के सामने हमको धमकी दे रहा है। हम बोले तुम जो दो एसआई बैठाए हुए हो ना, हमारा दो आईपीएस दोस्त भी है, तुरंत फोन करेंगे, हेकड़ी निकाल देंगे। डांट दिया उसको बैंक मैनेजर हक्का बक्का, अरे सर बैठिए बैठिए, पानी पीजिए पानी पीजिए। अरे अरे ऐसा कुछ नहीं, क्या क्या जरूरत है? अच्छा 4 लाख चाहिए सर, ऐसा 3 लाख दे सकते हैं सर, लिमिटेशन है सर, आरबीआई का डायरेक्टिव्स आया हुआ है सर, ये समझाने लगता है। फिर बोले कि आरबीआई का डायरेक्टिव दिखाओ, तो इतना तो समझदारी था ही हम में भी कि डायरेक्टिव्स आया होगा। हमने कहा चलिए आप 3 लाख दे दीजिए, मतलब 4 लाख नहीं दिया वो 3 लाख दिया। बैंक ऐसी हरकतें करता है, उसकी बेचारे की ना मजबूरी होती है, लेकिन वो कस्टमर पे डिपेंड करता है कि कितना उससे फिर ले ले, बल प्रयोग कर ले या धमकी दे ले। अरे भाई पैसे की जरूरत है तो उसको तो देना ही है। आपका सेविंग अकाउंट में उसको क्या कहा जाता है? Demand deposit.
आप डिमांड करेंगे तो वो आपको देगा, आपको वो मना नहीं कर सकता। लेकिन आरबीआई के डायरेक्टिव्स आते हैं पैसे के कैरेक्टरिस्टिक्स को कि आप अभी ज्यादा लोन मत बांटिए, आप अभी ज्यादा पैसा रिलीज मत कीजिए। तो ग्राहक को इधर उधर समझा के पर्टिकुलर एरिया से, पर्टिकुलर ब्रांच से पैसे की निकासी को कम कर दिया जाता है। ये आपने ऑब्जर्व किया होगा। लेकिन आरबीआई कभी ये नहीं कहता है नहीं देना, जेन्युइन डिमांड। अरे आपके घर में कोई हादसा हो गया है तो ऐसा थोड़ी है कि वो पैसा मना कर देगा, बेटी की शादी है तो ऐसा थोड़ी है वो पैसा कमाना, तो जेन्युइन डिमांड में उसको मना नहीं करना चाहिए। तो वो गलत था चूंकि, इसलिए मेरे से गलत डांट खाया, क्योंकि उसको डिमांड को समझना चाहिए था कि इसकी डिमांड क्या है, जरूरत। लेकिन आरबीआई के ऐसे निर्देश पर बैंक अपना ये काम करता है, वो आपको पैसे की निकासी होने नहीं देता है। दूसरा कि अगर बैंक इस तरह से काम कर रहा है, उसको बैंक अगर इस तरह से काम कर रहा है तो उसको नुकसान भी कभी-कभी हो जाता है, हो जाता है या नहीं, कस्टमर रिलेशंस भी खराब हो जाते हैं। तो कभी-कभी बैंक ना मानता भी नहीं है आरबीआई के बात को। आरबीआई इंस्ट्रक्ट किए हुए है लेकिन बैंक मान नहीं रहा है। तो कभी-कभी जो आरबीआई है वो डायरेक्ट एक्शन भी ले लेती है। कहते हैं ना लातों के भूत बातों से नहीं मान, मानते, तो आरबीआई ना कुछ फाइन इंपोज कर देती है। तुमको मैं कह रहा हूं कि इतना निकासी नहीं करना है, फिर तुम मेरी बात को नहीं मान रहे हो। तो इस तरह से स्ट्रिक्ट मेजर्स लिए जाते हैं, डायरेक्ट एक्शन लिया जाता है, कुछ फाइन भी इंपोज किए जाते हैं कि आप मनी सप्लाई को इस तरह से बढ़ाओ मत। तो ये सारी चीजें जो प्रैक्टिस होती है, एक होता है मोरल सुएशन। मोरल सुएशन कुछ निर्देश नहीं होता है, दिशा निर्देश। मोरल सुएशन जैसे कि फोन आरबीआई ने किया एसबीआई के चेयरमैन को। कौन है अभी एसबीआई का चेयरमैन? एसबीआई के चेयरमैन नाम ही नहीं पता, पता कर लेना कौन? दिनेश कुमार। दिनेश कुमार और गवर्नर शक्तिकांत ने फोन किया दिनेश कुमार को, और वो इसीलिए नाम पूछ रहा था, हेलो दिनेश कैसा है बे, ऐसे पूछते हो ना दोस्त लोग से, कैजुअल, मतलब ये कोई फॉर्मल टॉकिंग नहीं। हेलो दिनेश ऐसा है यार कि मनी सप्लाई बहुत बढ़ रहा है, देखो नहीं होना चाहिए, अब देश के लिए सही नहीं है। Moral suasion, just a informal talk कि ऐसा होना चाहिए देश में, गेटिंग और नॉट। तो आरबीआई और बैंक के बीच अगर इस तरह का रिलेशन है तो आरबीआई की बात वो ऐसे ही मान लेता है, गेटिंग और नॉट। तो एक है मोरल सुएशन बिना कुछ किए इनफॉर्मल आधार पर, एक है डायरेक्ट एक्शन, एक है डायरेक्टिव्स। ऐसे कुछ दिशा निर्देश करके भी मनी सप्लाई के क्वालिटी पे हम लोग चोट करते हैं, इससे भी हमारा इन्फ्लेशन नियंत्रित होता है। मान लीजिए आपको पैसा नहीं दिया, आपकी रजिस्ट्री रुक गई, डिमांड इकोनॉमी में कम हुआ या नहीं?
कुछ कुछ रीजन ऐसे क्रिएट कर देते हैं जिससे मनी सप्लाई रिस्ट्रिक्ट हो जाए, तो ये भी चलता रहता है, लेकिन इसका कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है। सारा रोल किसका है? क्वांटिटेटिव का। अब देखिए कि आरबीआई कैसे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करती है अपने इन सारे टूल्स से। उसमें पहला है आपका बैंक रेट। बैंक रेट वह दर होता है, इसको ऐसे समझ लीजिए कि at bank rate, bank rate at this rate, at this rate RBI allows finance to commercial bank. इस दर पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को पैसा उपलब्ध कराती है, वित्त उपलब्ध कराती है। बैंक दर क्या है? यह वह दर है जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को वित्त उपलब्ध कराती है, बैंक रेट। इसका मतलब अगर बैंक रेट बढ़ता है, अगर बैंक रेट बढ़ता है तो स्वीट प्रतीक्षा बतलाएगी। बताइए बच्चे, अगर बैंक रेट बढ़ता है तो बैंक अब ज्यादा लोन लेगा या कम लोन लेगा? अगर इस, अगर ये रेट बढ़ता है तो कहता है इस रेट पे आरबीआई से वो लोन लेता है कमर्शियल बैंक। रेट बढ़ रहा है, कॉमन पैरालेंस में क्या होता है, बैंक अगर आपको 15% 20% पे पर्सनल लोन, लोन दे रही है तो आप लेंगे? नहीं लेना चाहेंगे। रेट जब बढ़ता है तो हम लोग लोन, सेम सिचुएशन आरबीआई और बैंक के बीच। आरबीआई रेट बढ़ा रही है कि हम अब तुम्हें बढ़े हुए दर पर अब ब्याज देंगे, बढ़े हुए दर पर लोन देंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, if bank rate increases, if bank rate increases तो कमर्शियल बैंक विल बोरो। अगर बैंक दर बढ़ता है, अगर बैंक दर बढ़ता है तो वाणिज्यिक बैंक उधार कम लेगी। हिंदी मीडियम इस तरह से लिख सकते हैं, बैंक रेट इंक्रीजेस, बढ़ता है तो वाणिज्यिक बैंक उधार कम लेगी। अब उधार अगर कम लेगी तो आप जाएँगे वाणिज्यिक बैंक से उधार लेने, तो वाणिज्यिक bank will give you, commercial bank will, will provide less loan to its customers. तो वाणिज्यिक बैंक अपने ग्राहकों को क्या देगी, कम उधार देगी। इसका मतलब मनी सप्लाई, इसको क्या कह सकते हैं, मनी सप्लाई कम हो गया। जब मनी सप्लाई कम हो गया तो एग्रीगेट डिमांड कम हो जाएगा। और इस तरह से आप लिख सकते हैं कि एग्रीगेट डिमांड अगर कम आपने कर लिया तो आप लिख सकते हैं इन्फ्लेशन कंट्रोल्ड। एग्रीगेट डिमांड अगर कम हो गया तो इन्फ्लेशन कंट्रोल हुआ या नहीं? बढ़े हुए मांग को हमने क्या किया, कम कर दिया।
मांग ज्यादा होने से महँगाई थी, हमने मांग कम कर दिया। इसका मतलब बैंक रेट बढ़ा के आपने डिमांड को क्या कर दिया। एग्जाम में भी ऐसे फ्लो चार्ट बना सकते हो, वो दिखेगा उसको कि बैंक रेट बढ़ा के एग्रीगेट डिमांड कम। अब जितने आपको रेट्स लिखे थे ना, देखिए शॉर्टकट यही है, जितने भी रेट्स हैं अगर वो बढ़ेंगे तो मनी सप्लाई कम होगा और एग्रीगेट डिमांड कम होगा और इन्फ्लेशन नियंत्रित होगा, इन्फ्लेशन कंट्रोल्ड होगा। अब सारे का परिभाषा अगर देखेंगे तो आपको सब में ऐसा ही ऑब्जर्वेशन आएगा, चाहे बैंक रेट बढ़ाओ, चाहे रेपो रेट बढ़ाओ, चाहे सीआरआर बढ़ाओ, एक ओपन मार्केट ऑपरेशन को छोड़ के, ओपन मार्केट ऑपरेशन कुछ दूसरा आइडिया है उसको बतलाते हैं। जितने भी रेट्स को बढ़ाएँगे आपका मनी सप्लाई ऐसे ही क्या होगा, हर सिचुएशन में कम होगा और एग्रीगेट डिमांड इस तरह से कम हो जाएगा, समग्र मांग, कुल मांग कम हो जाएगा और महँगाई क्या हो जाएगी, नियंत्रित हो जाएगी। तो ये आरबीआई इस तरह से बैंक रेट को बढ़ा के महँगाई नियंत्रित कर ले। अब इसका अपोजिट भी हो सकता है, रेट को अगर कम कर देगा तो क्या हो जाएगा, मनी सप्लाई बढ़ जाएगा और इस तरह से एग्रीगेट डिमांड बढ़ जाएगा। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं डिफ्लेशन कंट्रोल्ड।
सर अगर कोरोना टाइम में रेट को बढ़ा के एग्रीगेट डिमांड बढ़ाने का प्रयास किया गया, ये भी
अभी रेट को कम करके मनी सप्लाई को हम लोग क्या कर दिए, बढ़ा दिए, एग्रीगेट डिमांड बढ़ गया, डिफ्लेशन क्या हो गया, कंट्रोल। ये सिचुएशन है इन्फ्लेशन का जस्ट अपोजिट। इसका मतलब आरबीआई जो है वो ये दोनों काम करता है। आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी क्या करती है, अगर इन्फ्लेशन का सिचुएशन है तो रेट को बढ़ाएगी, अगर डिफ्लेशन का सिचुएशन है तो रेट को कम कर, चाहे वो बैंक रेट हो, चाहे वो रेपो रेट हो, चाहे वो सीआरआर हो, चाहे वो एमएसएफ हो, चाहे वो एसएलआर हो, हर एक रेट में ऐसा ही होता है। सबका डिफिनीशन में कुछ इस तरह से लिखा होगा और जब वो रेट बढ़ेगा तो यहां पर इस तरह की सिचुएशंस आएँगे। क्लियर है? अब इसमें, हाँ, अब आपने क्या पूछा सर, बोलिए नीतीश जी।
हाँ, हम यही पूछे सर, जैसे लॉकडाउन में अगर आरबीआई रेपो रेट को बार बार के लिए लो कर दे रहा था, तो ये हो सकता है कि डिफ्लेशन कंट्रोल करने के लिए किया गया।
हाँ, नहीं नहीं, आरबीआई रेट को बढ़ा रहा है तो देखो ना मनी सप्लाई बढ़ रहा है ना, तो मनी सप्लाई किस लिए बढ़ा रहा है, एग्रीगेट डिमांड के लिए। बार बार सक्सेसिव रेट्स क्यों हुए? एक सरकार आपके डिमांड को बढ़ाने के लिए आपको नौकरी दे रही है, आपको एलटीसी वाउचर स्कीम दे रही है, तो आरबीआई भी तो करेगा। ये कंबाइंड क्वेश्चन हो सकता है कि पोस्ट कोविड, बहुत इंपॉर्टेंट सुनो, पोस्ट कोविड इकोनॉमी के बाद what are the combined efforts of government and RBI. या इस तरह से अगर नहीं देगा तो कहेगा What are the fiscal measures and monetary measures have been taken after post Covid economy. समझ में आई बात? कि पोस्ट कोविड इकोनॉमी के बाद क्या राजकोषीय नीति और मौद्रिक नीति लिए गए हैं जिससे डिमांड बढ़ा है, जिससे अर्थव्यवस्था कंट्रोल में आई है। तो आरबीआई ने ये काम किया है, सरकार वाला तो आप लिख ही लेंगे सरकार ने क्या-क्या काम किया है, लिख देंगे कि दो सौ बावन वैकेंसी अभी जल्द निकाला, एक पॉइंट में ये भी लिख देना जब नहीं भरेगा पेज, पूरा हेमंत चचा का नाम लिख देना। लेकिन आरबीआई ने क्या किया, आरबीआई देखना आप, आप ऑब्जर्व करना, आप एग्जांपल दे सकते हो कि सक्सेसिवली बहुत बार तीन चार बार लगातार रेट कम कर। और ये भी इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन आप लिख सकते हो कि this repo rate has lowest till yet, अभी तक का सबसे निम्न रेपो दर है, भारत की आजादी के बाद सबसे इतना कम रेपो दर कभी नहीं हुआ। मतलब मांग बढ़ाने के लिए रेपो दर को कम कर रहा है ताकि मनी सप्लाई बढ़े। आपको आ, इतने सस्ते लोन कभी नहीं मिलेंगे, लूट लो ऑफर, घर ले लो, गाड़ी ले लो, गाड़ी वाला दिन भर में दस बार फोन कर रहा है, ले लो गाड़ी, ले लो गाड़ी, घर वाला फोन कर रहा है, पर्सनल लोन वाला फोन कर रहा है, दिन में चार बार दस बार फोन आता है।
बहुत लोग कोविड पॉजिटिव जो है ना, वो लोग का ऊर्जा ऊर्जा मेडिकल वाला सर्टिफिकेट से पाँच लाख तक भुगतान कर रहे हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत कम
हम्म हम्म रेट ऑफ इंटरेस्ट में बहुत है, कम है।
कम है।
हाँ, तो वो इसलिए दे रहा होगा, जैसे स्कीम ले आया कि जिसको जिसको कोविड पॉजिटिव हुआ होगा, ऐसा हुआ है, अगर ऐसा स्कीम है तो आप इसको लिख सकते हो।
ऐसा दिया हम भी लिए हैं उसको। परिवार में कोई भी सदस्य का हुआ है ना, उसको दिया है।
हम्म तो ये वाला पॉइंट देखो मेरा मिसिंग था, क्लासरूम डिस्कशन से ये निकलकर सामने आ गया। अभी सरकार का हाल का प्रयास क्या है कि पोस्ट कोविड इकोनॉमी में whosoever had earlier Covid positive, जिसका भी कोविड पॉजिटिव किसी सदस्य का हुआ होगा उसको सस्ते दर पर लोन दिया जा रहा है। इसका मतलब क्या है, मनी सप्लाई बढ़ जाएगा। तो ये राजकोषीय नीति में आएगा, ये मौद्रिक नीति में साइड में लिख लो, ये नोट्स में नहीं है। इस तरह से अगर डिस्कशन होता है कुछ पॉइंट्स निकलकर सामने आएँगे। आप जितना सवाल पूछेंगे, आप शिकायत करना छोड़ के सवाल पूछना शुरू कीजिए, हिस्ट्री हो या ज्योग्राफी, सवाल पूछेंगे तब ज्यादा चीज निकलकर सामने आएगा। ये आगे रेट को कम किया सरकार ने कई बार, किस लिए? मनी सप्लाई को बढ़ाने के लिए। मनी सप्लाई को बढ़ाने के लिए रेट को कम किया और डिफ्लेशन को कंट्रोल किया। इस तरह से आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी से, मॉनेटरी पॉलिसी टूल से इन्फ्लेशन या डिफ्लेशन कंट्रोल करती है। अब इसमें बहुत सारे रेट्स हैं जो कि सिर्फ डिफिनीशन पे ही डिपेंड करते हैं। अब सपोज करो एक ले लिया हमने सीआरआर, कैश रिजर्व रेशियो।
नोट्स में उसी तरह सब लिखा हुआ है, मैं एक एक करके आपको एक एग्जाम्पल देके बतला देता हूँ। सीआरआर, कैश रिजर्व रेशियो, इसका है क्या कि every bank has liability to deposit some of its cash with RBI. RBI के पास कुछ पैसा बैंकों को, हर बैंक को आरबीआई के पास क्या करना होता है, रखना होता है। ये एसएलआर से अलग होता है। एसएलआर में पैसे के अलावा सिक्योरिटी या बुलियंस, गोल्ड ये भी रखा जाता है। वही यही दोनों इंस्ट्रूमेंट को अलग बनाता है और वो भी लिक्विडिटी को ही ध्यान में रख के किया गया है। यहाँ मान लो कि अगर बैंक के पास 100 रुपया है और 4% अगर सीआरआर है तो 4% तो आरबीआई के पास चला गया, चला गया ना। अब इस रेट को अगर हम बढ़ा देते हैं, सीआरआर अगर बढ़ जाता है, 6% कर दिया, तो अब 100 में 6 रुपया आरबीआई के पास चला गया। तो पहले बैंक को कितने बचे यहाँ पर, 96, और यहाँ तो यहाँ साफ है कि bank will borrow more, money supply बढ़ गया, एग्रीगेट डिमांड बढ़ गया और इस तरह से इन्फ्लेशन कंट्रोल। ऐसा ही है ना, रेट बढ़ने से क्या होगा, inflation control, bank will have more money. अगर सीआरआर बढ़ जाता है, सॉरी Sorry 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 sorry, CRR 4% था, 6% हो गया, सीआरआर बढ़ गया तो मनी सप्लाई यहाँ क्या हो गया, कम हो गया।
फॉर्म में तो नहीं होगा।
मनी सप्लाई कम हो गया तो एग्रीगेट डिमांड कम हो गया और इन्फ्लेशन कंट्रोल, इस तरह से इन्फ्लेशन कंट्रोल हो गया, इस तरह से इन्फ्लेशन कंट्रोल। इसी का जस्ट अपोजिट डिफ्लेशन कंट्रोल। अब यहां पर सीआरआर में सिर्फ कैश होता है और एसएलआर में क्या होता है, गोल्ड भी होता है, कुछ हार्ड करेंसी भी होती है। ऐसा क्यों किया गया है कि बैंक को फ्लेक्सिबिलिटी दिया गया है। बैंक को कहा एसएलआर में कि मान लो कि तुम 15% अपने पास, यहां आरबीआई के पास और बैंक यहां पर अपने पास, हिमसेल्फ, स्वतः बैंक अपने पास खुद रखता है उसको 15% को। यही अंतर होता है। ये यहां से भी एमसीक्यूज आ सकते हैं कि सीआरआर क्या होता है, एसएलआर क्या होता है। तो सीआरआर में बैंक अपने कुल जमा का कुछ पैसा आरबीआई के पास और यहां पर एसएलआर में खुद रखता है। तो ये इसलिए रखने का कंपल्सन है कि जब आप डिमांड डिपॉजिट उससे मांगने जाएं तो बैंक के पास कुछ क्रेडिट वर्दीनेस हो और आपको वो लेन देन कर पाए। तो यहां पर फ्लेक्सिबिलिटी ये दी गई है कि स्मार्ट बैंक मैनेजर जो होगा वो यहां पर ज्यादा गोल्ड रखेगा, ज्यादा हार्ड अर्न्ड मनी रखेगा और मार्केट में उसका चौरानवे में से पंद्रह गया कितना होगा जी? अच्छा सौ मान लो, सौ में से पंद्रह गया पचासी, तो उसके पास यहाँ पचासी रुपया है पंद्रह लूज करने के बाद। इसका मतलब कि अगर ये पंद्रह रुपया वो रुपया ना रख के यहाँ पर अगर गोल्ड वोल्ड रख दे तो उसके बाद ज्यादा अमाउंट में कैश होगा या नहीं होगा? तो वो कैश का डील करेगा और गोल्ड को जो लेस लिक्विड है उसको रिजर्व में रख देगा। तो बैंक के डिस्क्रिपेंसीज पे डिपेंड करता है कि कैसे वो मनी मल्टीप्लाई करता है। जितना ज्यादा एक ब्रांच मैनेजर लोन बांटता है तो उसका बिजनेस उतना बढ़ता है, तो वो अपना स्ट्रेटजी अपना लगाता है। लेकिन लाइबिलिटी यह है कि पंद्रह परसेंट आप बैंक को खुद अपने पास रिजर्व में रखना है। तो यहाँ भी सेम होगा कि अगर एसएलआर बढ़ता है तो उसके पास मनी सप्लाई क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, एग्रीगेट डिमांड कम हो जाएगा, इन्फ्लेशन कंट्रोल। तो इस तरह से शॉर्टकट आप ये समझ लीजिए कि जितने भी रेट्स हैं अगर वो बढ़ते हैं तो मनी सप्लाई क्या होता है, कम होता है और एग्रीगेट डिमांड कम होता है। पीटी की चीजें हैं लेकिन लैंग्वेज में सब मेंस में आपको लिखना पड़ेगा कि मॉनेटरी पॉलिसी कैसे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करती है। एग्रीगेट डिमांड कम तो इन्फ्लेशन कंट्रोल, और इसका जस्ट अपोजिट रेट्स कम, मनी सप्लाई ज्यादा, कुल मांग ज्यादा, तो डिफ्लेशन कंट्रोल। यही शॉर्टकट है, एमसीक्यू में भी काम देगा। इसमें एक इंस्ट्रूमेंट अलग है, open market operations. Open market operation, जैसे अभी नितेश ने कहा कि रेट्स को कम किया गया, चार बार कम किया गया, पांच बार कम किया गया, ये क्या दिखाता है किसी इकोनॉमी के लिए? अगर आप रेट्स को बार-बार कम कर रहे हैं तो what it indicates,
money supply ज़्यादा
what it indicates
तो ज़्यादा करना है।
कि this economy has low aggregate demand, this economy has low aggregate, कि इस इकोनॉमी में मांग नहीं है, तभी तो बार-बार ये रेट को कम कर रहा है। तो जो बाहर वाला देश वाला है, विदेश जो आपके यहाँ फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लेके आता है, वो कह रहा है कि यार इसके यहाँ डिमांड नहीं है तो इसके यहाँ इन्वेस्ट क्यों करोगे? आपका डिमांड ही तो आपका स्ट्रेंथ है। ये इंडिया में जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है, यूथ पॉपुलेशन है, 15 टू 59 इतने ज्यादा लोग रह रहे हैं, इसी बाजार की वजह से तो बाहर वाले यहाँ निवेश कर रहे हैं। और दिख रहा है क्या कि इंडिया में डिमांड नहीं है, रेट्स को ये कम कर रहा है, क्यों भाई? मनी सप्लाई को बढ़ाने के लिए। इसके बाद इसका मतलब इसके पास डिमांड, तो इस इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट करना क्या हो गया, रिस्की हो गया। मतलब outsiders will not take faith on you और वो they will not invest in your economy, वो आपकी अर्थव्यवस्था में निवेश नहीं।
वही करना चाहिए।
This regular fluctuations in repo rate indicates your vulnerability. ये जो रेगुलर फ्लक्चुएट हो रहा है, रेपो रेट कम ज्यादा हो रहा है, ये आपकी अर्थव्यवस्था के दीनहीनता को व्यक्त करता है कि ये इकोनॉमी स्टेबल नहीं। तो स्टेबल इकोनॉमी नहीं है तो no one will interest in investing, तो आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट क्या हो जाएगा, कम, कम हो जाएगा। तो ये टेंशन की बात है। तो सरकार ना बहुत हद तक नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में कोशिश करती है कि इन सारे रेट्स को टच ही ना करे, कैसा भी सिचुएशन हो बहुत कम टच। अब कोरोना हो गया तो टच किया, 4 बार कम कर दिया, 5 बार कम कर दिया, लेकिन सरकार का मंशा क्या होता है, आरबीआई का मंशा क्या होता है, रेट्स को टच नहीं किया जाए ताकि ये सब कुछ अच्छा दिखे, ये all is going good in India. अगर बैंक आपका रोज रेट बढ़ाएगा घटाएगा, आप डर के मारे लोन लेंगे? नहीं लेंगे। 6.35 में लोन दे दिया और घर आए तो कहा गया अब 9.35 हो गया, लेंगे उससे लोन? नहीं लेंगे। तो ऐसे इकोनॉमी में कोई इन्वेस्ट नहीं करता है। तो जहाँ ब्याज दर स्थिर ना हो, ये आपके अ-, अस्थिरता को, इनस्टेबिलिटी को दिखाता है। तो सरकार ये चाहती है नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में इस रेट्स को टच ही ना किया जाए, और इसके लिए टूल क्या है, open market operation. Open market operation का फंडा ये है कि without touching tools, open market operation कहाँ पर है, मॉनेटरी पॉलिसी में, और इसको कहा जाता है कि look the beauty of monetary policy. अगर आपको मौद्रिक नीति की सुंदरता को देखना है तो इसको देखिए, look the beauty of monetary policy. ये मौद्रिक नीति की सुंदरता है ओपन मार्केट ऑपरेशन कि without touching rates, without touching rates open market operation वो काम कर सकता है कि मनी सप्लाई को नियंत्रित कर सकता है। तो ये खूबसूरती हुई या नहीं? अरे बिना नील टीनोपॉल लगाए अगर लड़की खूबसूरत दिखे तो वो ज्यादा अच्छी बात है ना, या लिपस्टिक विपस्टिक लगा के मेकअप लगा के सुंदर लगे वो अच्छी बात। वो ऐसा ही हाल है इकोनॉमी का, रेट्स को बिना टच किए हुए आपने अर्थव्यवस्था में डिमांड जनरेट कर दिया ओपन मार्केट ऑपरेशन से, without any makeup, without any additional efforts. तो ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या होता है, किसी भी अर्थव्यवस्था में बहुत ज्यादा सिक्योरिटीज होते हैं और सिक्योरिटीज का सेल परचेज इसमें किया जाता है। मछली बाजार का एग्जाम्पल मैं इसमें समझाता हूँ कि आप मछली के अगर मार्केट में पहुँचते हैं तो कहता है मछली लो, मछली लो, मछली लो, कहता है ना। तो आप उसको पैसे देते हैं, श्रमिक गया मुझे पैसे दिया और मैंने इसको मछली दे दिया। लिक्विडिटी कहाँ से आई? श्रमिक के से मेरे पास आई और मैंने इसको सिक्योरिटी दे दिया, मछली मैंने दे दिया। तो यहाँ पर सिक्योरिटी का लेन देन है बैंक और आरबीआई के बीच। ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या है? Sale and purchase of securities, government securities between bank and RBI. If bank will purchase securities from RBI, तो इस तरह से देखो समझो, if bank will purchase, bank will purchase securities from RBI, अगर बैंक आरबीआई से सिक्योरिटी खरीदती है तो बैंक क्या देगी? आरबीआई को पैसे देगी। तो credit with money, credit with commercial bank decreases. अगर बैंक मछली खरीदेगी तो क्या होगा? उसको पैसा दे के खरीदना होगा ना। तो credit with commercial bank decreases, वाणिज्यिक बैंकों के पास पैसा क्या हो गया? कम हो गया। तो money supply decreases, aggregate demand decreases, inflation control. क्या होता है, ये मछली बाजार वाला एग्जाम्पल मैंने आपको इसलिए दिया कि ये लैंग्वेज आपको एमसीक्यू वगैरह में बदल देता है। जैसे आपने यहाँ रट के गए, कुछ रटंत विद्या वाले होते हैं, बैंक will purchase ऐसे रट के गए, वहाँ दे देगा कि RBI has purchased securities from RBI, आग स्टेटमेंट बदल देता है, तो वहाँ आप कंफ्यूज होने लगे। आप बस ये देखिए कि आप नॉर्मल बाजार का इमेजिनेशन दीजिए कि कौन पे कर रहा है और कौन प्रोडक्ट दे रहा है। तो बैंक और आरबीआई के बीच में ट्रांजैक्शन है। बैंक ने पैसे दिए तो इसका मतलब क्या हो गया, बैंक से लिक्विडिटी कम हो गया, बैंक के पास मनी सप्लाई कम हो गया। अगर यही चीज लिख दूँ कि आरबीआई परचेज, अगर उल्टा कर देता हूँ आरबीआई परचेज सिक्योरिटी, तो भी यही सारी चीजें होगी। नहीं, आरबीआई उल्टा हो जाएगा, आरबीआई परचेज, आरबीआई बैंक से खरीद रहा है तो आरबीआई क्या करेगा, बैंक को पैसे देगा, तो ये डिफ्लेशन कंट्रोल होगा। तो इसका जस्ट अपोजिट अगर इस तरह से लिख दें कि if RBI purchase securities from banks, actually RBI purchase नहीं करता, ये मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ। ये क्या होता है, बैंक का लेन देन होता है, लेकिन इसको अपोजिट में आप ऐसे आरबीआई क्यों परचेज करेगा, क्या मतलब है, बैंक उसके पास जाता है कि ये लो मेरा सिक्योरिटीज रख लो और मुझे पैसे दे दो। तो आरबीआई अगर परचेज करता है सिक्योरिटीज फ्रॉम बैंक से, आरबीआई अगर खरीदता है तो मनी सप्लाई विथ बैंक्स बढ़ जाएगा, एग्रीगेट डिमांड बढ़ जाएगा और डिफ्लेशन कंट्रोल। तो ओपन मार्केट ऑपरेशन का खूबसूरती यही है कि without touching rate by selling securities between banks and RBI, inflation and deflation get controlled. मुद्रास्फीति और मुद्रा अवस्फीति को नियंत्रित कर लिया जाता है बिना वो सारे रेट्स को टच किए। तो ये ज्यादा खूबसूरत चीज है।
Sir open
ये आपके इकोनॉमी में ये नहीं दिखा रहा है कि आपका इकोनॉमी वल्नरेबल है, ये इनर सेल है। वो विदेशी लोगों को क्या पता चल रहा है कि क्या हो रहा है। ये आप अपने लेन देन से मनी सप्लाई को बैलेंस कर रहे हैं। तो नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में सबसे बेहतरीन टूल है ये। लेकिन जब हाथ में बात नहीं रह जाती है, सिक्योरिटीज से काम नहीं चलता है, तब हम लोग रेपो रेट को डाउन करते हैं। और दिनेश उठ जाओ, सु-, उठ, सुबह हो गई मामू, उठ जाओ, मारूंगा बदमाश।
सर ये ओपन मार्केट
मतलब इतना मैं चिल्ला रहा हूं, तुम सो कैसे गया जी? जोर जोर से सांस लो, बाबा रामदेव को याद करो।
सर आप बोले आरबीआई परचेज नहीं करेगा तो फिर मनी सप्लाई को इंक्रीज कैसे करेगा?
आरबीआई परचेज, मतलब ये वर्ड जो है ना, ये परचेज, ये सही नहीं है। Actually commercial will, commercial bank will park their securities, ये सही सेंटेंस है। अब परचेज थोड़ी ही करता है, पार्क करता है। आपको लोन, इंदिरा विकास पत्र लेके कभी लोन लेने गए हो तो बैंक आता है, कहता है कि कभी अपना इंदिरा विकास दे दो और मेरे से लोन ले जाओ, बैंक नहीं कहता। आपको जरूरत है तो आप अपने इंदिरा विकास पत्र, किसान विकास पत्र को जमा करते हो, गिरवी रखते हो और बैंक से आप लोन, तो बैंक जनरली ये काम करता है। तो ये वर्ड सही नहीं है, लैंग्वेज सही नहीं है।
लैंग्वेज सही है।
कमर्शियल, हाँ होता है, कमर, आप कह सकते हैं commercial will, bank will park their security, ऐसे कहते हैं, लेकिन समझने के लिए काफी। तो इससे एमसीक्यूज भी पकड़ाएगा और आपका
सिक्योरिटी में क्या क्या चीजें आती है?
गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होता है प्रतिभूति, सरकारी, जैसे ओएनजीसी में बॉन्ड खरीद लिया,
वो बैंक
बॉन्ड डिबेंचर्स।
डिबेंचर्स खरीद लिया, या जैसे, और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को गिल्ड is एज्ड सिक्योरिटीज भी बोलते हैं, क्योंकि उस पर सोने का लेप रहता था, सोने का फ्रेमिंग रहता था, तो उसको गिल्ड एज सिक्योरिटीज बोलते हैं। सरकारी प्रतिभूतियों का इसमें लेन देन होता है, गवर्नमेंट प्रतिभूति। तो जो सरकारी कंपनियां जितने हैं उसमें बॉन्ड खरीदा हो, प्रतिभूति खरीदा हो, वो सब होता है सरकारी प्रतिभूति। ठीक है, हाँ बोलिए। बैंक बाबू इन्वेस्ट करता है, बैंक जो है ना इन्वेस्ट करता है पैसा। अगर तुमने बैंक के पास जमा किया है तो तुम्हें वो 4% ब्याज कहाँ से देगा? ओएनजीसी में बॉन्ड खरीद लिया है वो तुम्हारे पैसे से। अब वो बॉन्ड वो क्या कर रहा है, आरबीआई के पास कभी जरूरत पड़ गया तो गिरवी रख दे रहा है, बस यही हो रहा है ओपन मार्केट, सिंपल। आप भी ऐसा काम करते हैं, इंदिरा विकास पत्र खरीदते हैं, किसान विकास पत्र खरीदते हैं, और इमरजेंसी पड़ता है तो उसका तोड़ते नहीं है, आप उसको जाके बैंक के पास गिरवी रख देते हैं कि इस, ये इसको रखिए और हमें इतना लोन दे दीजिए।
एलआईसी पॉलिसी में भी
हाँ, वो सब भी होने लगा है आजकल। पह-, पहले सिर्फ इंदिरा विकास पत्र किसान विकास में पत्र में होता था। ये फिनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को गिरवी रखना हुआ, फिनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को आप गिरवी रखते हैं। बोलिए सर।
सर ओपन मार्केट ऑपरेशन में गवर्नमेंट और आरबीआई के बीच क्या होता है?
गवर्नमेंट और आरबीआई के बीच लेन देन सिक्योरिटी का, प्रतिभूति का, ठीक है।
और सर इसमें ये नहीं हो सकता कि सिटीजन्स को एज अ बैंक दे अपना सिक्योरिटी।
नहीं, सिटीजन कहाँ है तुम्हारे पास पैसा? तुम चीनी चोर समझे हो क्या जी बैंक को? हाँ, तुम्हारे पास आएगा सिक्योरिटी से लेके।
नहीं, जैसे सर बहुत टाइम बैंक सिक्योरिटी अपना करती ना कि उस बैंक का बॉन्ड आया है चलो।
बैंक आपस में कर सकती है, बैंक आपस में ये चीजें भी करती है। जैसे बैंक को अगर जरूरत हुआ पैसों की तो पीएनबी से एसबीआई को हेल्प कर दिया, ये सब उनका अपना लोकल मैनेजमेंट होता है।
जैसे हम लोग भी कभी सिक्योरिटी परचेज करते हैं सर बैंक
नहीं नहीं, आप परचेज करते हो, आप तो गोल्ड, अ, क्या कहते हैं उसको, स्वर्ण आभूषण योजना, ये सब भी आजकल बैंक से खरीदने लगे हो, स्वर्ण गोल्ड बॉन्ड ये सब भी खरीदने, वो, वो सब भी वही है कि आप लिक्विडिटी आपका कहाँ चला गया, बैंक में चला गया, बैंक उसको इन्वेस्ट करेगी, आपको वो रेट ऑफ इंटरेस्ट डेढ़ परसेंट दे रही है, तो आपका पैसा मनी सप्लाई बैंक के पास चला गया, बैंक उसको अब इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए यूज करेगी।
सोवरेन
ये ओएमओ के अंदर कंसिडर्ड होगा सर, ये दूसरा चीज़ है।
क्या बच्चे?
ये ओएमओ के अंदर कंसिडर्ड होगा सर।
नहीं नहीं, ओएमओ के अंदर सिर्फ sale and purchase of securities between bank and RBI, ये सब तो लोकल मैनेजमेंट है। बैंक आपस में भी लेन देन करती है, और बैंक से अगर हम लेन देन कर रहे हैं, अगर ऐसा योजना बना गोल्ड सॉवरेन बॉन्ड, तो इसका मतलब आपका पैसा कहाँ चला गया, जो सोने में जाता वो कहाँ चला गया, बैंक के पास चला गया। इसका मतलब अर्थव्यवस्था में ये मनी सप्लाई क्या कर रहा है, बढ़ा रहा है। तो ये सरकार का एफर्ट है। बैठे रहो, सत्संग सुन रहे हो ना तुम, लिख नहीं सकते हो, ये कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट बोल रहा हूं। गोल्ड सॉवरिन बॉन्ड ये सरकार का फिस्कल पॉलिसी है, ये सरकार का फिस्कल पॉलिसी है गोल्ड सॉवरिन बॉन्ड। सरकार कह रही है कि जो तुम सोने में पैसा लगाओगे सो बॉन्ड खरीद लो, और तुमको हम कागज, इसको पेपर गोल्ड कहते हैं, बैंक में आप सोना खरीदने की जगह आपको एक सर्टिफिकेट दे देगा कि आपके पास 10 ग्राम का सोना है और आप उसको दे दीजिए 60,000 रुपया, और आपको इस पे 1.5% वो इंटरेस्ट भी दे रहा है।
इंटरेस्ट भी दे दो।
जबकि आप अपने घर का सोना अगर बैंक में रखने जाते थे तो लॉकर पर चार्ज भी लगता था। अब बैंक कह रहा है कि तुम मेरे से पेपर गोल्ड खरीदो और मैं तुम्हें इंटरेस्ट भी दूंगा। इसका मतलब बैंक क्या इनकरेज कर रहा है लोगों को कि तुम अपना पैसा लेके मेरे पास आओ, बदले में कागज का टुकड़ा ले जाओ। कितना चालाक है देखो मोदी। गोल्ड सॉवरिन बॉन्ड ये क्या है, फिस्कल पॉलिसी, लोगों का पैसा बैंक तक लाने का उपाय। मनी सप्लाई बैंक के पास क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। Then bank will give more loan to agriculture sector, priority sector. तुम जो सोना खरीदते, देश का पैसा विदेश भेजते, अब वो पैसा एग्रीकल्चर इक्विपमेंट में, इरिगेशन में यूज करेगी बैंक। गेटिंग और नॉट? चलिए अब एडमिशन लेने का प्रक्रिया शुरू कीजिए और ये मोबाइल ऐप धीरे-धीरे लेते जाइए, वहीं पर आपको नोट्स मिलेगा।
सर डब्ल्यू पी आई
यस सर बोलिए। डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन आगे पढ़ेंगे सर, नेक्स्ट।
आगे पढ़ेंगे।
हाँ यस
और एक चीज कोर इन्फ्लेशन था तो हेडलाइन आगे पढ़ेंगे।
पढ़, पढ़ेंगे। अभी ये मो-, एक क्लास और चलेगा तब नाइन्थ टॉपिक आपका खत्म हो जाएगा। तो सब पढ़ के बैठा है जी, बहुत बढ़िया।
सर एक श्वेत वस्तु समझ नहीं आ रहा, श्वेत वस्तु किसको बोलते हैं? श्वेत वस्तु
श्वेत वस्तु तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा, इंग्लिश बोलो।
वाइट लेवल
व्हाइट लेवल गुड्स
सर
क्या, कहां पर पढ़ा है, कंटेक्स्ट बतला।
श्वेत वस्तु जैसे सर जितना हमको समझ में
अरे सर इसको बोलता है।
सर वो एसी के लिए सब होता है।
आता है कि जो खाद्य पदार्थ है, नहीं नहीं, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस वगैरह में,
हम्म। हाँ हाँ, इस तरह का कैटेगराइजेशन है, बिल्कुल। कुछ होगा उसमें, व्हाइट लेवल गुड किसी चीज को कहते होंगे, कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का गुड हो उसको नाम दिया होगा, ब्रांडिंग होगी,
जैसे गवर्नमेंट कभी भी इलेक्ट्रॉनिक वगैरह गुड्स में कभी भी डायरेक्ट कंट्रोल नहीं करता है, क्योंकि कुछ इसी प्रकार आप पढ़े थे, समझ में नहीं आता।
वो कंटेक्स्ट दिखाना बता दूँगा, ठीक है।
सर रेपो और बैंक रेट में क्या अंतर है?
बैंक रेट लॉन्ग टर्म के लिए होता है। कौन पूछा? मारेंगे बदमाश, हमको मतलब सिखा रहा है, मारेंगे थप्पड़।
कंफ्यूजन है दोनों
बैंक रेट में और रेपो रेट में क्या अंतर है तुम नहीं जानता है?
दोनों आरबीआई
पीटी पढ़ा है, पास किया है और हमसे पीटी का सवाल करे। हमको चेक करना छोड़ दो तुम,
सर चेक नहीं कर रहे सर दोनों।
ये, ये जवाब नहीं जानता है तुम।
सर आरबीआई के पास पैसा तो दिख रहा है।
बै-, कौन ये जवाब नहीं जानता है बता? एक एडवर्टीजमेंट आया था, ये पीएसपीओ नहीं जानता, वही वाला हाल हो गया तुम्हारा। ये सवाल है, बैंक रेट और रेपो रेट में क्या अंतर होता है? सब पीटी में पढ़ के आया है। बैंक रेट लंबी अवधि के लिए होता है, रेपो रेट शॉर्ट अवधि के लिए होता है। रेपो रेट में सिक्योरिटीज भी होता है, बैंक रेट में सिक्योरिटीज नहीं होता है। अलग-अलग तरह के इंस्ट्रूमेंट हैं ये। मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी जो है वो सिर्फ रात भर के लिए उसमें लोन दिया जाता है। अगर बैंक अवधि, बैंक रेट में आप लंबी अवधि के लिए लोन ले लिए और आपको जरूरत है कम पैसे की रात भर के लिए, तो आप लंबी अवधि के लिए अगर लोन ले लिए तो आपने तो लंबे समय तक इकोनॉमी में मनी सप्लाई बढ़ा दिया ना। तो ब्यूटी ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी यह भी है कि अलग-अलग तरह के रेट हैं। अगर आपको कम समय के लिए पैसा चाहिए तो एमएसएफ, ज्यादा समय के लिए पैसा चाहिए तो बैंक रेट, आपको नहीं बैंक को। अगर रेपो रेट में क्या रीपर्चेज ऑप्शन, नाम ही है उसका रीपर्चेज ऑप्शन, पुनः बिक्री, मतलब जब भी बैंक का जरूरत पूरा हो गया वो आरबीआई के पास जाएगा, कहा कि भैया मेरा जरूरत हो गया, लो लौटा लो, जो लेन देन था क्लियर करो। इसका मतलब उसमें क्या है, रिपर्चेज ऑप्शन है। जो लोन लिया है वो किसी भी टाइम में वो आरबीआई से सेटल डाउन हो सकता है, तो उसमें रिपर्चेज ऑप्शन है। चलिए कल मिलते हैं फिर।